हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है UP Pariksha के आज के इस वीडियो में, जिसमें फ्रेंड्स हम लोग हमारी UPSSSC PET के लिए जो अंतिम प्रहार की एक सीरीज हमारी चल रही है उसको फ्रेंड्स एक कदम और आगे बढ़ाएंगे। पिछले लेक्चर के अंदर में फ्रेंड्स हमने काफी सारे क्वेश्चंस को सॉल्व किया था, उस वीडियो की लिंक भी आपको जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। इस वीडियो को देखने के बाद आप उसको भी देख लेना अच्छे से। तो सात दिन की ये सीरीज है आप लोगों की पूरी मैराथन, जिसमें हम लोग कंप्लीट जीएस करने वाले हैं विद करंट अफेयर्स। और आज आप लोगों को तो क्वेश्चंस के साथ में पोल भी मिलेगा, तो पूरा लेक्चर ध्यान से देखिए। ये लेक्चर देखने के बाद में आप Teaching pariksha ऐप पर जा सकते हो, उस ऐप के ऊपर में आप लोगों को एक टेस्ट मिलेंगी जो कि इस लेक्चर पर आधारित होंगी। इस लेक्चर पर आधारित जब आप टेस्ट दोगे लेक्चर देखने के बाद में, तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, क्योंकि वो सारी चीजें जो आपने पढ़ी है उसको आप इंप्लीमेंट कर पा रहे होगे एक्चुअल क्वेश्चंस के अंदर में। तो ये एक यूनिक तरीका है फ्रेंड जो Teaching pariksha आप लोगों के लिए लेकर आया है UP Pariksha के माध्यम से। तो सभी लोग UP Pariksha चैनल को जल्दी जल्दी से फ्रेंड सब्सक्राइब कर लेंगे। जिन्होंने सेशन को लाइक कर दिया है उन सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जल्दी जल्दी से जहां जहां भी शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ में, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, जहां भी शेयर कर सकते हो जल्दी जल्दी से शेयर कर देंगे फ्रेंड्स। और जिन्होंने ऑलरेडी लाइक कर रखा है उन लोगों का भी बहुत बहुत शुक्रिया फ्रेंड्स। हंड्रेड प्लस लाइक्स आप लोगों के हो चुके हैं लेक्चर के पहले ही, उसके लिए भी आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। पहले क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं friends. UP PCS assistant forest conservator के एग्जाम के अंदर में क्वेश्चन पूछा गया था, एक्चुअल एग्जाम का क्वेश्चन है भाई लोग, ठीक है। तो आप लोगों को याद रखना है कि ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, आगे में भी पूछे जा सकते हैं। आपको बोला है विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे कब मनाया जाता है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे जो है आप लोगों का ये मनाया जाता है तीन जो, तीन जो मार्च है आप लोगों का उसको मनाया जाता है ये आपका, ठीक है, तीन मार्च को। तो ये आंसर आप लोगों को हो जाएगा थर्ड मार्च। अगर आप लोगों से बोला जाए बाईस मार्च को क्या मनाया जाता है, तो आप लोगों को पता होना चाहिए फ्रेंड्स कि फॉरेस्ट डे मनाया जाता है यहां पर मैं आप लोगों का फॉरेस्ट डे, ठीक है, वन दिवस, फॉरेस्ट डे यहां पर मैं आप लोगों का मनाया जाता है, ये भी आप लोग यहां पर मैं याद रख सकते हो आप लोग फ्रेंड्स, ठीक है। इक्कीस तारीख को और बाईस तारीख को आप लोगों का जो है क्या मनाया जाता है आप लोगों का जल दिवस। तो इक्कीस मार्च, ट्वेंटी फर्स्ट मार्च फॉरेस्ट डे और ट्वेंटी सेकेंड मार्च को वाटर डे मनाया जाता है। इसके अलावा अगर मैं आप लोगों से बात करूं ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल को क्या मनाया जाता है, ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल को तो यहां मनाया जाता है अर्थ डे, अर्थ डे, पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। तो क्या क्या हम लोगों ने सीखा अभी आप समझो, बाकी का मैं आपको बताता हूं बाद में, ठीक है। हमने देखा कि तीन मार्च को, थर्ड मार्च को आप लोग मनाते हो फ्रेंड्स, ठीक है, वाइल्ड लाइफ डे, ठीक है, वाइल्ड लाइफ डे, ओके, विश्व वन्य जीव दिवस आप लोग मनाते हो यहां पर में। हमने देखा इक्कीस तारीख को, ट्वेंटी फर्स्ट को आप फॉरेस्ट डे मनाते हो, वन दिवस मनाते हो आप लोग, विश्व वन्य वन दिवस, ठीक है। ट्वेंटी सेकेंड मार्च को आप लोग क्या मनाते हो, यहां पर मैं मार्च की बात हो रही है सारी की सारी, मार्च को आप लोग मनाते हो वाटर डे, ठीक है, वाटर डे। अब बारी आती है बाईस को पकड़ते हैं हम लोग, बाईस को पकड़ो, चलो पकड़ के लाओ नीचे में बाईस को, बाईस अप्रैल, ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल, एक महीने बाद भाई पानी रहेगा तभी तो पृथ्वी रहेगी, तो अर्थ डे मनाते हो आप लोग यहाँ पर में, और पृथ्वी रहेंगी तो पृथ्वी के साथ में आपकी जो है बायोडाइवर्सिटी रहेंगी, जैव विविधता। तो आपको याद रखना है ट्वेंटी सेकेंड मई को, ट्वेंटी सेकेंड मई को मनाया जाता है जैव विविधता दिवस। जैव विविधता, विविधता, ठीक है, विविधता दिवस, जैव विविधता दिवस, बायोडाइवर्सिटी डे जिसको बोलते हो आप लोग। तो देखो बाईस मार्च, बाईस अप्रैल, बाईस मई, है ना, पानी रहेगा तो पृथ्वी रहेंगी, और पृथ्वी रहेंगी तो भाई आप लोगों को पता है कि पृथ्वी के साथ में जो है पृथ्वी के ऊपर में जैव विविधता भी रहेंगी, ठीक है, सारे के सारे इंसान थोड़ी रहेंगे, कुछ गधे भी तो रहेंगे, है ना, तो मतलब विविधता रहनी चाहिए आप लोगों की। इसके अलावा फ्रेंड्स एक चीज आप लोगों को बता दूं कि विश्व स्वास्थ्य दिवस, वर्ल्ड हेल्थ डे मनाया जाता है आप लोगों का सात अप्रैल को, हेल्थ डे, ये भी आप लोग याद रख सकते हो। तो एक क्वेश्चन के अंदर में हम लोगों ने काफी सारी पॉइंट, काफी सारे पॉइंट्स को हम लोगों ने यहाँ पर में क्लियर कर लिया है, ठीक है। तो I hope आपको ये चीज समझ में आ गई होंगी। लास्ट में पूछूँगा मैं आप लोगों से इसमें से कोई भी क्वेश्चन, फॉरेस्ट डे कब मनाया जाता है, वाटर डे कब मनाया जाता है, अर्थ डे कब मनाया जाता है, जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है, पूछूँ? कितने लोग तैयार हैं यहाँ पर मैं पूछने के लिए? हाथ ऊपर करके जल्दी जल्दी से बता देंगे कि तैयार है सर, बिल्कुल आप पूछिए, कोई दिक्कत नहीं है, याद रखेंगे करके, ठीक है। चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग, ओके। चलिए now friends एक क्वेश्चन है आप लोगों का यूपी यूडीए एलडीए एग्जाम में पूछा गया था। क्वेश्चन में बोला गया कि भाई टाइटन किसका सबसे बड़ा उपग्रह है, ठीक है, टाइटन। देखो यहाँ पर मैं ना एग्जामिनर आपको कई बार कंफ्यूज करने के लिए टाइटन की जगह पे ट्राइटन भी दे सकता है, ट्राइटॉन। तो टाइटन किसका है और ट्राइटॉन किसका है, दोनों पता होना चाहिए आप लोगों को। तो Titan is the largest moon और सैटेलाइट ऑफ, टाइटन किसका है? तो टाइटन जो है फ्रेंड्स ये शनि ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह है, ये याद रखना है आप लोगों ने, शनि ग्रह का। वैसे फ्रेंड्स अगर हमारे पूरे पूरे सोलर सिस्टम में जितने भी उपग्रह है उनमें अगर सबसे बड़ा कोई है तो वो है गैनीमाइड, ठीक है, गैनीमाइड सबसे बड़ा है, गैनीमाइड, ठीक है, गैनीमाइड सबसे बड़ा है। लेकिन वो गैनीमाइड है बृहस्पति का, बृहस्पति का भी सबसे बड़ा है और पूरे के पूरे सोलर सिस्टम का भी सबसे बड़ा उपग्रह है ये। अरे आप लोगों के बड़े पप्पा जो सबसे बड़े पप्पा है उनकी शादी पहले होती, ठीक है, उनका लड़का जो होगा वो सबसे बड़ा लड़का रहेगा। तो हमारे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा ग्रह जुपिटर है, तो जुपिटर का ही पास में सबसे बड़ा उपग्रह होना चाहिए ना, अगर इस लॉजिक को हम लोग लगाए तो, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर मैं जुपिटर सबसे बड़ा हमारा ग्रह है पूरे सोलर सिस्टम का, और जुपिटर के पास में सबसे बड़ा उपग्रह भी है, ये भी आप लोग याद रख लोगे यहाँ पर में। बाकी टाइटन जो है वो सैटर्न का है। अब मेरे लाल, मेरे हरे, मेरे नीले, यहाँ पर मैं देखो ट्राइटॉन किसका है, अगर ये क्वेश्चन आ जाए ना तो आप लोग सॉल्व कर पाएँगे, बाकी सारे लोग कंफ्यूज रहेंगे वहाँ पर में। ट्राइटॉन जो है फ्रेंड्स ये नेपच्यून का है, ठीक है, नेपच्यून का, ये याद रखना है आप लोगों ने, नेपच्यून का उपग्रह है। काफी सारे लोग ट्राइटॉन और टाइटन में कंफ्यूज रहते हैं। टाइटन किसका है? शनि ग्रह का। ट्राइटॉन अगर पूछा जाए तो वो नेपच्यून का है, ये याद रखना है आप लोगों ने। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो ये क्वेश्चन की मदद से भी देख सकते हो आप लोग, हम लोगों ने काफी सारी चीजों को समझा है, काफी सारे, अ, जो है क्वेश्चन हम लोगों ने यहाँ पर में कर लिए हैं, ठीक है। चलिए।
नाउ फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आप देख सकते हो कि अगर मैं नेपच्यून की बात करूं आप लोगों से तो सबसे ठंडा प्लेनेट है और सबसे स्लोएस्ट रिवॉल्यूशन है इसका। रिवॉल्यूशन का मतलब होता है सूरज के अराउंड घूमना और रोटेशन का मतलब होता है खुद के अराउंड घूमना। यहाँ पर मैं गोल गोल पानी, ठीक है, गोल गोल रानी, इतना इतना पानी जो खुद के अराउंड घूम रहे हो आप, तो वो हो गया आप लोगों का रोटेशन। रिवॉल्यूशन मतलब किसी के अराउंड घूमना, ठीक है, किसी के आसपास घूमना। तो जब भी शादी में जाओ और वो लोगों को देखो अग्नि के अराउंड घूमते हुए तो बोलना इसको रिवॉल्यूशन कहा जाता है, अग्नि के अराउंड घूम रहे हो करके, ताकि आप लोगों का जो कंफ्यूजन रहता है ना यहाँ पर में रिवॉल्यूशन के अंदर में और रोटेशन के अंदर में, तो आप लोगों का खत्म हो जाए। तो स्लोवेस्ट जो है रिवॉल्यूशन सूरज के अराउंड 165 साल का समय लगता है नेपच्यून को घूमने में सूरज के अराउंड में। चलिए बाकी जो है फ्रेंड्स आप देख सकते हो यहाँ पर में ट्राइटॉन जो है वो किसका उपग्रह है, नेपच्यून का सबसे बड़ा उपग्रह है वो। ये आप लोगों का नासा की वेबसाइट से लिया गया डेटा आप लोगों का। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सबसे कम समय में सूरज का चक्कर लगाता है? अब मैंने आपको बता दिया सबसे ज्यादा समय में 165 साल के अंदर में लगाता है नेपच्यून, सबसे लंबा समय लेता है। तो अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए कि सबसे कम समय में कौन सा लगाता है ये, तो सबसे कम समय में कौन सा लगाता है आप लोगों का, तो ये याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड, जो सबसे पास होगा मर्क्यूरी। ये एक तो सबसे छोटा ग्रह भी है, सबसे छोटा, एक पॉइंट ये भी याद कर लो, सबसे छोटा है, सबसे छोटा, सबसे छुटकू यही है, सबसे छोटा उपग्रह मर्क्यूरी, और सबसे पास में भी है सूरज के। इसी वजह से फ्रेंड्स ये सबसे फास्ट जो है क्या करता है, अ, पृ-, अ, सूरज का चक्कर लगा लेता है, परिक्रमण कर लेता है, ठीक है, रिवॉल्यूशन जिसको बोलते हैं, 88 डेज में। और ये 88 डेज किसके 88 डेज है, उसके 88 डेज है क्या? नहीं, ये पृथ्वी के 88 दिन है, 88 डेज, ठीक है। मान लो कि आज से 88 दिन बाद आपकी एग्जाम है, तो ये पृथ्वी के जो 88 डेज होंगे उस वाले, उस वाले, अ, 88 डेज के अंदर में वो अपना एक चक्कर लगाएगा, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने। चलिए, और इसके अपने खुद के अक्ष पर परिभ्रमण जो है, ऐसा गोल घूमने का एक दिन जो है वो कितने में होता है उसका, वो पृथ्वी के 59 डेज होंगे तब जाकर उसका एक दिन होगा, ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। और सबसे ज्यादा समय कौन लेता है, वरुण ग्रह, जिसको नेपच्यून अभी हम लोगों ने कहा है, लगभग लगभग 165 साल का समय लेता है वो, अ, पृथ्वी अपने सूरज का एक चक्कर लगाने के लिए, ठीक है, ये याद रखेंगे आप सभी लोग। तो सबसे कम समय कौन लेता है और सबसे ज्यादा समय कौन लेता है, जल्दी जल्दी से कमेंट करके बता दो मुझे एक बार सभी लोग। सबसे कम और सबसे ज्यादा समय कौन लेता है, जल्दी से बता देंगे आप लोग, ठीक है। यहां पर मैं इंग्लिश में भी पूरा का पूरा डेटा है आप लोगों का, आप लोग देख सकते हो यहां पर मैं, ठीक है। चलिए now friends, which of the following planet takes the longest time to orbit the sun? Uttarakhand lower pre 2011 में पूछा गया क्वेश्चन, लीजिए। तो आप लोगों के लिए क्वेश्चन यहां पर मैं, ठीक है, आप देख सकते हो कि, अ, ये अभी आप लोगों ने पढ़ा और आप देख सकते हो कि एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है ये। तो एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन कि सबसे अधिक समय कौन लेता है, अब तो ये आंसर आप ही बताओगे मुझे, ठीक है। चलो शेयर, लाइक एंड शेयर कर दो। सोनम तिवारी भी बोल रहे हैं, जल्दी जल्दी से करते रहेंगे आप सभी लोग फ्रेंड्स।
तो बताइए यहाँ पर मैं सबसे ज्यादा समय कौन लेता है, यहाँ पर मैं अगर इनमें से बात करूं मैं, ओके, तो अब आप लोग बोलेंगे सर नेपच्यून तो है ही नहीं यहाँ पर मैं, बट मेरे भाइयों और उन सभी की बहनों ध्यान से सुनो, सबसे पास में जो है वो सबसे कम समय ले रहा है। जैसे जैसे दूरी बढ़ती जाती है, ठीक है, वैसे वैसे उनकी सूरज की परिक्रमा की जो स्पीड है, ठीक है, सूरज की परिक्रमा करने का जो समय है वो भी ज्यादा होता जाता है, बढ़ता जाता है। ओके, तो अगर मैं यहाँ पर मैं बताऊँ आपको तो ये आप लोगों का शुक्र ग्रह है मर्क्यूरी, यहाँ पर मैं जो है आप लोगों का वीनस है, यहाँ पर मैं बुध ग्रह है मर्क्यूरी, ये शुक्र ग्रह है वीनस, ये अर्थ है आप लोगों की पृथ्वी, यहाँ पर मैं मार्स है मंगल लाल ग्रह जिसको आप लोग कहते हो, यहाँ पर मैं आप लोगों का जुपिटर आता है बृहस्पति ग्रह, ठीक है, फिर सैटर्न है शनि ग्रह आप लोगों का, उसके बाद में जो है फ्रेंड सैटर्न के बाद में आप लोगों का जो है आप लोगों का यूरेनस आता है, फिर नेपच्यून आता है, यूरेनस और नेपच्यून। अब इनमें से जो है सबसे दूर कौन है ये बता दो, इन ऑप्शंस में से जो ऑप्शंस दिए उनमें से, ठीक है, इन ऑप्शंस में से अगर आप देखोगे तो सबसे ज्यादा यूरेनस और नेपच्यून तो दिया ही नहीं है, तो लास्ट बच जाता है सैटर्न। तो इनमें से सबसे ज्यादा समय कौन लगाता है, तो सैटर्न लगाता है। ये आप लोगों को लगाना था आंसर, ठीक है, ऐसे लगाना है आप लोगों ने। तो कभी भी अगर मान लो इस तरह का क्वेश्चन आप लोगों से बन जाए या ऐसे पूछ ले, एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करने की कोशिश करे, तो आपको याद रखना है आंसर जो है इसका क्या हो जाएगा आप लोगों का, आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। मैं आप लोगों को आपकी यूपी लोअर का 2015 का क्वेश्चन दिखाना चाहूंगा और बीपीएससी प्रीलिम्स का भी क्वेश्चन दिखाना चाहूंगा फ्रेंड्स। यहां पर मैं देखिए, एक इसमें पूछा है भोर का तारा किसको कहा जाता है, एक इसमें कहा है संध्या का तारा किसको कहा जाता है। तो भोर का तारा, संध्या का तारा किसको कहते हैं? भोर मतलब मॉर्निंग स्टार आपका और संध्या मतलब इवनिंग स्टार। तो मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार किसको कहते हैं आप? ऐसा इसलिए क्योंकि वो मॉर्निंग और इवनिंग में ही दिखता है आप लोगों को, इसी वजह से। जो वीनस है फ्रेंड्स, शुक्र ग्रह, इसको कहा जाता है भोर का तारा और इसी को कहा जाता है इवनिंग स्टार, ठीक है, संध्या का तारा। अब ये जो है फ्रेंड्स, एक चीज याद रखना है आप लोगों को, वीनस का ये सेकंड जो है नंबर के ऊपर में आता है आप लोगों का प्लेनेट, सूरज से दूरी के मामले में सेकंड नंबर पे, हमारी पृथ्वी थर्ड नंबर पे आती है। लेकिन लेकिन ये सबसे गर्म ग्रह है, सबसे गर्म ग्रह। तो ये याद रखना हमारे सोलर सिस्टम का सबसे गर्म ग्रह कौन सा है, ये क्वेश्चन अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए तो वीनस आंसर लगाना है आप लोगों ने, सबसे हॉटेस्ट। <coughs> अच्छा, कारण पूछ लिया जाए कि भाई कारण क्या कारण है सर, इतना गर्म क्यों है ये, ठीक है, इतने गुस्से में क्यों रहता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड की भरपूर मात्रा है और कार्बन डाइऑक्साइड एक ग्रीन हाउस गैस है। जिसने भी पिछला लेक्चर देखा होगा उसको पता होगा कि carbon dioxide green house gas है आप लोगों की, और ग्रीन हाउस गैस क्या करती है, जो सूरज से रोशनी आती है, जो हीट आती है, उसको पकड़ के रखती है, जाने नहीं देती, ठीक है। आओगे तुम अपनी मर्जी से पर जाओगे हमारी मर्जी से, वो वाला काम है इसका, कार्बन डाइऑक्साइड का, मीथेन का, ओजोन का, वाष्प का, ये सारी जो चीज़ें आप लोगों की। तो कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा है वहां पर, जिस वजह से वहां पर ग्लोबल वार्मिंग हो गई है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। पृथ्वी की जुड़वा बहन कहे जाने वाले ग्रह का नाम बताइए। यूपी पीसीएस प्री और यूपी लोअर दोनों में क्वेश्चन पूछा गया है पृथ्वी का। और ये मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन अभी बीपीएससी का जो 2023 में टीआरई हुआ है, टीआरई 1.0, उसमें भी क्वेश्चन आया था ये। तो जो भी क्वेश्चन करवा रहा हूं आपको वही सारे क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछे जाते हैं।
पृथ्वी का जुड़वा ग्रह किसको कहा जाता है? तो शुक्र ग्रह जो है फ्रेंड्स उसी को कहा जाता है, क्योंकि पृथ्वी का शेप और साइज और वीनस का शेप और साइज लगभग लगभग समान है, ठीक है। वैसे देखा जाए तो पृथ्वी से साइज के मामले में थोड़ा छोटा है ये, लेकिन लगभग लगभग समानता होने के कारण जो है पृथ्वी का जुड़वा ग्रह कहा जाता है वीनस को या शुक्र को, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स ये भी बहुत ही बढ़िया है। निम्नलिखित को आकार के अनुसार घटते क्रम में लगाइए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। एमपीपीसीएस प्री में आया था फ्रेंड्स, आप लोगों के यूपीपीईटी के अंदर में आने की प्रबल संभावना बनती है। जल्दी जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर क्या होगा आप लोगों का, ठीक है। एक बार शेयर कर दो यार सभी लोग जल्दी जल्दी से, जहां भी शेयर कर सकते हो जल्दी से सभी जगहों पे शेयर कर देंगे आप लोग, ताकि एनर्जी के साथ में ऐसे ही आप लोगों के लेक्चर्स होते रहे, ठीक है। सभी लोग देखिए, अगर मैं बात करूं यहां पर मैं फ्रेंड्स आप लोगों का निम्नलिखित को आकार के अनुसार घटते क्रम में लगाइए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो जुपिटर, यूरेनस, देखो अगर हम लोग बात करेंगे फ्रेंड्स यहां पर मैं ना, मैं आपको अगर इमेज के थ्रू दिखाऊं यहां पर मैं, तो हमारे दूरी के मामले में तो ये ग्रह आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं कि दूरी के मामले में कौन से नंबर पे कौन सा ग्रह है आप लोगों का, ठीक है। लेकिन अगर मैं आप लोगों से आकार के अनुसार बताऊं यहां पर मैं, तो सबसे बड़ा ग्रह जो है वो है आप लोगों का जुपिटर, पहले नंबर पे सबसे बड़ा। उसके बाद में बारी आती है सैटर्न की, ठीक है। उसके बाद बारी आती है यहाँ पर में यूरेनस की, और उसके बाद में बारी आती है नेपच्यून की। तो ये जो आउटर प्लेनेट्स है आप लोगों के, आखिरी के जो चार प्लेनेट है, इन लोगों ने पहली चार पोजीशन ऑक्यूपाई कर ली है। उसके बाद में बारी आती है हमारी पृथ्वी की। तो इनर प्लैनेट्स में ये जो पहले चार है इनको इनर प्लैनेट्स कहा जाता है, अंदरूनी ग्रह। तो इन अंदरूनी ग्रहों के अंदर में सबसे बड़ा ग्रह हमारा पृथ्वी है, ठीक है। उसके बाद में हमारी छोटी बहन, मतलब हमारी पृथ्वी की छोटी बहन मौसी, पृथ्वी माता है तो ये मौसी हो गई, तो मौसी जी छठवें नंबर पे, ठीक है। फिर सातवें नंबर पे आता है आपका मार्स, और सबसे छोटा है छुटकू हमारा आठवें नंबर पे मर्क्यूरी, ठीक है, सबसे छोटा मर्क्यूरी। अब देखिए फ्रेंड्स यहां पर मैं आप लोगों से जो क्वेश्चन पूछा गया था उसके अनुसार देखो, जुपिटर जो है वो सबसे बड़ा है आप लोगों का। आपसे जो है यहां पर मैं क्या बोला गया है, घटते क्रम में लगाना है आप लोगों ने, है ना, घटते क्रम के अंदर में लगाना है आप लोगों ने, डिसेंडिंग ऑर्डर के अंदर में, आकार के अनुसार। तो सबसे पहले आपका वन आएगा, ठीक है, उसके बाद में जो है चार आएगा आप लोगों का, ओके। फिर उसके बाद में यूरेनस दो आएगा, नेपच्यून आना चाहिए था लेकिन नेपच्यून ऑप्शन में ही नहीं दिया है, ठीक है, नेपच्यून ऑप्शन में ही नहीं दिया है। उसके बाद में पांचवें नंबर पे आता है अर्थ, ठीक है, तो तीन आएगा, तो एक चार दो तीन, एक चार दो तीन, एक चार दो तीन, ये आपको ऑप्शन नंबर सी में दिया है। कितने परसेंट लोगों का सही था यहाँ पर, मैं आंसर जल्दी से बता देंगे, कितने लोगों का सही था ये क्वेश्चन आप लोगों का, सही से लगा लिया था आप लोगों ने, एक चार दो तीन, बढ़िया है। आसिफ कमाल जी आप कमाल कर रहे हो, यहाँ पर मैं लिख भी रहे हो, अंश कुमार ने भी लिख दिया है, ऐसे ही कमेंट में भी लिखते रहेंगे सभी के सभी लोग।
ओके, चलिए, अच्छा एक और चीज आप लोगों को बताना चाहूंगा यहां पर मैं, मैं अब इतना खर्चा हो गया मालिक तो थोड़ा सा और बता ही देता हूं आप लोगों को यहाँ पर मैं। ये जो प्लैनेट्स है आप लोगों के, ठीक है, यहाँ से जुपिटर से लेकर सैटर्न, यूरेनस, नेपच्यून, ये गैस से बने हुए हैं, ठीक है, इसी वजह से इनको गैसीय ग्रह भी कहा जाता है, ठीक है, गैसियस प्लैनेट या गैसीय ग्रह भी कहा जाता है। एक स्पेशल नाम भी है इनके लिए, ठीक है, जोवियन प्लैनेट, जोवियन। तो जोवियन प्लैनेट किसको बोलते हैं? अगर ये यहाँ आ जाए क्वेश्चन, जोवियन प्लैनेट, ये जोवियन ग्रह किसको बोलते हैं? जो गैस से बने हुए होते हैं ना, उनको कहा जाता है। और ये जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपच्यून, ये जोवियन प्लैनेट्स है आप लोगों के, जोवियन। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आप लोगों का। पहले चार जो प्लैनेट्स है ये चट्टान से बने हुए हैं, ठीक है, इसके ऊपर में आप खड़े रह सकते हो। अभी आप पृथ्वी पर खड़े हो ना, बैठे होंगे, लेटे होंगे, कुछ भी कर रहे होंगे, लेकिन हो ना पृथ्वी पे सतह पे, मंगल पे भी जाओगे तो रहोगे, यहाँ पर मैं जाओगे ना तो यहाँ पर मैं खड़े रहोगे, टुपुक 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 अंदर अंदर जाते जाओगे और इतना प्रेशर है यहाँ पर मैं फिर पता भी नहीं चलेगा। एक कैसिनी नाम का हम लोगों का जो है, हमने एक स्पेसक्राफ्ट भेजा था, ठीक है, यहाँ पर मैं आपके जुपिटर के ऊपर में, उसके अंदर तक गया गया गया, बहुत देर तक सिग्नल भेजा उसने हमको, फिर उसके बाद उसका क्या हुआ पता नहीं, क्योंकि परखच्चे उड़ गए होंगे, सिग्नल भी नहीं भेजा, भेज पाया बेचारा वो, इतना ज़्यादा हाई प्रेशर अंदर में जाते जाते हो जाएगा। तो आप सोचो आपका तो क्या ही होगा जब कैसिनी का ये हाल हुआ तो, ठीक है। चलिए, largest natural satellite of our solar system is of which planet? सबसे बड़ा जो प्राकृतिक उपग्रह है वो किसके पास है? अरे बताओ, आपके परिवार के सबसे बड़े जो यहाँ पर में चिराग है उन्हीं का लड़का। तो भाई सबसे बड़ा जो है प्लेनेट है आप लोगों का फ्रेंड्स जुपिटर। तो जुपिटर का ही सबसे बड़ा जो प्लान है आपका, ठीक है, सैटेलाइट गैनीमाइड, वो उसका सबसे बड़ा सैटेलाइट भी है और पूरे सोलर सिस्टम का भी सबसे बड़ा सैटेलाइट है, ठीक है, जुपिटर। तो जुपिटर के पास में जो है फ्रेंड्स एक सैटेलाइट है जिसका नाम है गैनीमाइड, ठीक है, गैनीमाइड। तो ये गैनीमाइड जो है आप लोगों का फ्रेंड्स, ये जुपिटर का तो सबसे बड़ा सैटेलाइट है ही है, हमारे पूरे सोलर सिस्टम में सबसे बड़ा सैटेलाइट है ये, ठीक है, पूरे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा सैटेलाइट है, ठीक है। चलिए, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हो फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर में, ठीक है। एसएससी एमटीएस में आया था क्वेश्चन और आपके एग्जाम में भी पूछे जाने की बहुत प्रबल संभावना है। आपको पता होना चाहिए फ्रेंड्स कि हमारे संविधान के अंदर में, ठीक है, मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया है। हमारे संविधान के अंदर में मौलिक कर्तव्य हमारे संविधान के पार्ट नंबर चार ए में दिए गए हैं, चार ए में, ठीक है। इसको 1976 के अंदर में, ठीक है, बयालीसवें संविधान संशोधन के जरिए जोड़ा गया था, ठीक है। फंडामेंटल ड्यूटीज को, जैसे आपको मौलिक अधिकार प्राप्त है वैसे ही आपके कुछ कर्तव्य भी होते हैं। तो मौलिक कर्तव्य जो है आपके किस समिति ने सिफारिश की थी 1976 के अंदर में, जिसके जरिए मौलिक कर्तव्य को शामिल किया गया संविधान के अंदर में हमारे? तो चौधरी स्वर्ण सिंह कमेटी जो है फ्रेंड्स, इन्होंने इसको यहाँ पर मैं सिफारिश की थी, स्वर्ण सिंह कमेटी, ये याद रखेंगे आप सभी लोग। इनकी सिफारिश के आधार पर पहले 1976 में 10 संविधान मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया था, 10, फिर उसके बाद में एक मौलिक कर्तव्य और जोड़ा गया कि भाई जितने भी लोग हैं उनके चौदह साल तक के जो बच्चे उनको वो पढ़ाएंगे लिखाएंगे करके, शिक्षा का अधिकार वाला जो है ना उसके अनुसार। तो अब हमारे पास में टोटल ग्यारह जो है फंडामेंटल ड्यूटीज है, टोटल ग्यारह फंडामेंटल ड्यूटीज। ये ग्यारहवें नंबर का जोड़ा गया था दो हज़ार दो में छियासीवें संविधान संशोधन के जरिए, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हो। तो इस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाने की बहुत अधिक संभावना बनती है स्वर्ण सिंह कमेटी के रिकमेंडेशन के आधार पर। वैसे ये मौलिक कर्तव्य का आइडिया आया कहाँ से हमको? ठीक है, इंदिरा गांधी की सरकार थी, इमरजेंसी लगी हुई थी उन्नीस सौ छिहत्तर में, आइडिया आया कहाँ से? क्या वो एक सुबह उठी, यार हमारे पास में अधिकार है, कुछ कर्तव्य भी होना चाहिए, ऐसा वाला आइडिया है? नहीं। देखिए फ्रेंड्स, हम लोगों ने ये आइडिया लिया है यूएसएसआर से, यूएसएसआर, ठीक है। तो जो यहाँ पर में सोवियत यूनियन हुआ करता था उस समय में, पंद्रह देशों का समूह जो नाइनटीन नाइनटी वन के अंदर में टूट गया, ठीक है। अभी रशिया जिसका सबसे बड़ा भाग है, रशिया उसमें सबसे बड़ा था उन पंद्रह देशों में, ठीक है। तो यूएसएसआर के पास में मौलिक कर्तव्य थे, तो मौलिक कर्तव्य का आइडिया हमने कहाँ से लिया था? तो यूएसएसआर से लिया था। ये भी क्वेश्चन बन सकता है। तो एक क्वेश्चन में आप देखिए कितने सारे क्वेश्चंस हम लोगों ने पढ़ लिए हैं, और ये सभी क्वेश्चंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के आने वाली एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। चलिए जल्दी जल्दी से लाइक का बटन भी दबा देंगे फ्रेंड, जितने भी लोग देख रहे हैं, जिन लोगों ने भी UP Pariksha चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे जल्दी से, ठीक है। Now friends, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी जल्दी से बताओ। यहाँ पर मैं ये देखिए, यहाँ पर मैं हमारी पृथ्वी जो है ऐसा लग रहा है कि ओजोन से रस्सी घेर रही है, और पूरा ओजोन की एक पतली सी परत है फ्रेंड्स, बहुत पतली सी परत है, ठीक है, ओजोन की, जो हमें सूरज की किरणों से बचाती है। तो बताइए यहाँ पर मैं विश्व ओजोन दिवस जो है प्रतिवर्ष कौन से तारीख को मनाया जाता है? सितंबर की। तो सोलह सितंबर को मनाया जाता है यहाँ पर मैं, ये याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स, ठीक है। सोलह सितंबर को मनाया जाता है हर साल आपका विश्व ओजोन दिवस। तो सिक्सटीन सितंबर पूरा लिख लो ताकि याद हो जाए आप लोगों को, सिक्सटीन सितंबर को मनाया जाता है, ओके। चलो मैं आप लोगों से ना फ्रेंड्स एक सवाल पूछना चाहता हूं यहां पर मैं, अगर आप लोग बता पाओ, ओजोन की परत की मोटाई मापने का यूनिट क्या है? ये क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स आप लोगों से यूपी के कई सारे एग्जाम्स के अंदर में ऑलरेडी आ चुका है, अलग-अलग और भी जो देश की एग्जाम्स है उसके अंदर में आया हुआ है। तो आप लोग बताओगे फ्रेंड्स कि जो है ओजोन की परत मापने का जो यूनिट है वो क्या है, मोटाई मापने का, परत की मोटाई मापने का, तो वो है डॉब्सन यूनिट। ये याद रखेंगे आप सभी लोग, एक्स्ट्रा पॉइंट याद आया फ्रेंड्स वो आप लोगों को बता रहा हूँ, डॉब्सन यूनिट। तो डॉब्सन यूनिट डीयू में मापा जाता है उसको, डॉब्सन यूनिट के अंदर में, ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये आप लोगों का, डॉब्सन यूनिट के अंदर में इसको मापा जाता है। ओजोन की मोटाई, मोटाई मापने का यूनिट है डॉब्सन यूनिट, याद रखना आप लोगों ने, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी लोग लिख देंगे कमेंट में ताकि याद हो जाए आप लोगों को, ठीक है। चलो now friends, Susu dolphin is found in, found होना चाहिए वो यहां पर मैं, ठीक है। तो found in waters of which river? Susu river, ठीक है, या सुसु डॉल्फिन, सुसु डॉल्फिन कैसा नाम है इसका, सुसु, ठीक है। एक्चुअल में फ्रेंड्स इसको सुसु बोला जाता है, बट इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है गैंगेटिक, ठीक है, गैंगेटिक डॉल्फिन, ओके, गैंगेटिक डॉल्फिन जो है इसका नाम है फ्रेंड्स, ये याद रखना, या फिर डॉल्फिन गंगेटिका भी इसको बोला जाता है। डॉल्फिन, डॉल्फिन, ठीक है, गंगेटिका भी बोलते हैं इसको, गंगेटिका। ये हमारे भारत की, आपको पता होना चाहिए फ्रेंड्स कि राष्ट्रीय जलीय जीव है, और ये हमारे भारत के गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों के अंदर में पाई जाती है, गंगा ब्रह्मपुत्र नदियों के अंदर में। आपको एक चीज बताना चाहूंगा मैं यहाँ पर, मैं इस चीज को आप लोग ध्यान से समझिए। ये जो आ, है ना ये आपकी डॉल्फिन, ये ब्लाइंड है, ठीक है, इसको ब्लाइंड डॉल्फिन भी बोला जाता है क्योंकि ये अंधी होती है, इसको दिखाई नहीं देता। ये जो है आप एक, एक तरीके की वेव छोड़ती है, वो सामने से टकराकर जब वापस आती है उससे अंदाजा लगाती है। ये ये ब्लाइंड होती है, ब्लाइंड डॉल्फिन भी इसको बोलते हैं। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स, ये सुसु डॉल्फिन या गंगेटिक डॉल्फिन या डॉल्फिन गंगेटिका, इसको बचाने के लिए हमने बिहार में एक विक्रमशिला डॉल्फिन अभ्यारण्य बनाया है। अरे बचाना है कि नहीं बचाना है इसको? इतना आप लोगों ने गंगा नदी को इतना खराब कर दिया है कि जिस वजह से इसकी संख्या कम होती जा रही है। और ये साफ पानी में रहने वाली, मीठे पानी में रहने वाली डॉल्फिन है। अगर ये खत्म हो गई ना बेटा तो वापस से नहीं आने वाली साफ पानी। तो हमने इनको बचाने के लिए क्या किया है, भागलपुर के अंदर में, बिहार के भागलपुर के अंदर में विक्रमशिला डॉल्फिन अभ्यारण्य बनाया है। वहां पर में हम स्पेशली कोशिश करते हैं कि इनको बचाकर वहां पर में संरक्षित रखा जा सके, ठीक है। वैसे और भी प्रयास हो रहे हैं, जैसे जैसे गंगा का पानी और उसकी सहायक नदियों का पानी साफ होगा, इनकी संख्या में वृद्धि होती जाएंगी, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर में निम्न में से किस व्यक्ति ने सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग किया और हिंदी को राष्ट्रभाषा माना? एक व्यक्ति थे जिन्होंने बोला कि भाई हमें जो है वो स्वराज चाहिए। स्वराज मतलब होता है भारत में भारत के लोगों का राज्य, स्वराज्य, खुद का राज्य। और हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने का उन्होंने जो है प्रस्ताव रखा कि हिंदी जो है वो भारत की राष्ट्रभाषा होनी चाहिए। ये प्रस्ताव सबसे पहले किसने रखा था, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है आप लोगों से, ठीक है। राजा राममोहन रॉय ने, स्वामी दयानंद ने, स्वामी विवेकानंद ने, बाल गंगाधर तिलक ने। तो स्वराज शब्द का इस्तेमाल और हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने की वकालत, ये दोनों चीजें एक साथ स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी, ये याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स। ये एक्चुअल क्वेश्चन है आपका R A S R T S exam के अंदर में आपका आ चुका है, आगे में भी पूछे जाने की संभावना बनती है, ठीक है। तो सबसे पहले किसने किया था फ्रेंड्स? स्वामी दयानंद सरस्वती जो थे उन्होंने स्वराज शब्द का इस्तेमाल भी किया था और हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने की वकालत की थी। मैं आपको एक बात बताऊं यहां पर कि ये तो बात हो गई स्वामी दयानंद सरस्वती की, लेकिन फ्रेंड्स इंडियन नेशनल कांग्रेस ने, इंडियन नेशनल कांग्रेस ने स्वराज शब्द को सबसे पहले कब अपनाया था? देखिए 1906 में ना एक सेशन हुआ था कलकत्ता में, ठीक है, कलकत्ता में। इसके अध्यक्ष कौन थे? इसके अध्यक्ष थे दादा भाई नौरोजी, दादा भाई नौरोजी, ठीक है, इसके अध्यक्ष थे। और पहली बार यहां पर भी उन्होंने अपने अध्यक्षीय भाषण के अंदर में कहा था कि हमारा लक्ष्य क्या है, ठीक है, हमारा लक्ष्य जो है फ्रेंड्स ये याद रखना है कि स्वराज्य है, स्वराज्य लेना है। स्वराज्य मतलब हमें हमारा अधिकार चाहिए, हम भारत में हमारा अधिकार होना चाहिए, भारतीय लोगों का अधिकार। लेकिन फ्रेंड्स ये बात थी केवल स्वराज की कि भाई भारत के अंदर में जो इंटरनल मामले उसमें हमारा अधिकार। फिर हमें आया गुस्सा, ठीक है, 1929 में, ठीक है, 1929 के अंदर में क्या हुआ, साइमन कमीशन जो है 1927 में बनाया गया था, 1928 में आया। हम उससे बड़े नाराज थे कि एक भी भारतीय व्यक्ति को उसमें शामिल नहीं किया गया। तो फ्रेंड्स 1929 में कहाँ पर में हुआ था सेशन, लाहौर में, लाहौर के अंदर में। और इस सेशन के अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। अब बोला कि भाई स्वराज गया तेल लेने, अब तो हमको पूर्ण स्वराज चाहिए, ठीक है। पूर्ण स्वराज मतलब पूरी कंप्लीट आजादी चाहिए, पूर्ण स्वराज, ठीक है, पूर्ण स्वराज हम लोगों को चाहिए। तो पूर्ण स्वराज की बात अगर बोला जाए तो लाहौर अधिवेशन 1929 में जब पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में लिया गया था यह फैसला। और अगर पहली बार केवल स्वराज शब्द की बात की जाए, फर्स्ट टाइम स्वराज शब्द इंडियन नेशनल कांग्रेस ने कब इस्तेमाल किया था, तो 1906 के कलकत्ता अधिवेशन के अंदर में किया था। यह भी याद रखना है आप लोगों ने, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों का बनता है। और उसी के बाद में जो है फ्रेंड्स पूर्ण स्वराज दिवस हमारा मनाया गया, ठीक है। इसका भी मैं आप लोगों को समझाता हूँ। पूर्ण स्वराज मतलब जो है इंडिपेंडेंस की बात हो रही थी, कंप्लीट इंडिपेंडेंस की। हमने क्या किया, 30 जनवरी, हमारा 26 जनवरी को, छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स्थ जनवरी, ट्वेंटी सिक्स्थ, ठीक है, जनवरी 1930 को हमने जो है आज़ादी का दिन मनाया सिंबॉलिक तौर पर, मतलब लोगों में आज़ादी की ललक जगे इस तरीके से, ठीक है। बिल्कुल वैसे ही जैसे मान लीजिए कि 17-18 साल के लड़के हैं, यहाँ पर में लड़के लड़की है, ठीक है, वो अपनी शादी की सा-, शादी की सालगिरह मना रहे हैं, बोले कि जब हम जवा होंगे, जाने कहाँ होंगे, हम लोग जो है अभी क्या करते, सिंबॉलिक तौर पर जो है 14 फरवरी को हमारी शादी की सालगिरह मनाते करके, ताकि हम लोगों के अंदर में ज-, ललक जगी रहे शादी करना है करके। तो बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर में जो है पूर्ण स्वराज दिवस 26 जनवरी को 1930 में हमने मनाया था। पहला आज़ादी का दिन हमने ऐसे सिंबॉलिक तौर पर, प्रतीकात्मक तौर पर मनाया था, ताकि लोगों में आज़ादी की ललक जगे, ठीक है। तो ये भी आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है। तो आज़ादी का दिन हमने मनाया था इस दिन। क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार, याद रखना आप लोग। देखिए हम कहाँ से निकले थे, कहाँ चले गए। स्वराज शब्द का इस्तेमाल और हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने की मांग स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी, लेकिन कांग्रेस ने इसका इस्तेमाल कब किया वो मैंने आप लोगों को पूरा बता दिया इतिहास इसका, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर मैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में। अच्छा, स्वामी दयानंद सरस्वती ने एक नारा और दिया था, बैक टू द वेदास, वेदों की ओर लौटो, ठीक है, वेदों की ओर लौटो, ये भी नारा उन्होंने दिया था, ये याद रखना है आप लोगों ने। इन्होंने आर्य समाज की स्थापना भी की थी। स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना कब की थी? 1875 में। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, यूपी टीजीटी 2013 के एग्जाम के अंदर में आया था कि ये आर्य समाज की स्थापना उन्होंने कहाँ की थी, तो बॉम्बे में की थी। बाद में उसका हेडक्वार्टर उन्होंने लाहौर में शिफ्ट किया बाद में, लेकिन पहले आर्य समाज की स्थापना बॉम्बे में हुई थी 1875 में। सभी लोग लिखेंगे इसको, ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। कहां पर में की थी? लिखो जल्दी से, अभी के अभी लिखो कमेंट बॉक्स में, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। बॉम्बे में कब की थी? 1875 में, ठीक है, ये याद रखना है। वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? इन्होंने ही दिया था, ये भी याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। इंपॉर्टेंट जो है पॉइंट यहाँ पर मैं आप लोगों का है जो एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है। ओके, अब संगमरमर आप लोगों ने देखा है, ठीक है, मार्बल जिससे ताजमहल बना हुआ है। ताजमहल में हमने संगमरमर का जो इस्तेमाल किया है, ये संगमरमर जो एक वस्तु है आप लोगों की, एक्चुअल में फ्रेंड्स ये जो चट्टान है, संगमरमर की जो चट्टान है, जो पत्थर है आप लोगों का, वो हमेशा से नहीं था। होता क्या है कि अगर कोई एक चट्टान हो आप लोगों की, उसके ऊपर में बहुत ज़्यादा हीट, हीट डाली जाए, बहुत ज़्यादा जो है हीट डाली जाए या प्रेशर डाला जाए उसके ऊपर में बहुत ज़्यादा, तो वो क्या होती है, कन्वर्ट हो जाती है, कायांतरित हो जाती है, ठीक है, दूसरे फॉर्म में बदल जाती है। ओके, तो यही चीज़ यहाँ पर में होती है फ्रेंड्स कि आप लोगों का अगर मान लीजिए कि चूना पत्थर है, लाइमस्टोन है, ठीक है, लाइमस्टोन है, अगर उसके ऊपर में बहुत ज़्यादा हीट और प्रेशर पड़े, अब आप नहीं डाल सकते इतना हीट और प्रेशर, वो नेचर नेचुरल प्रोसेस के जरिए ज़मीन के अंदर में दबकर हीट और प्रेशर लाखों सालों तक पड़ता रहता है। तो लाइमस्टोन जो चूना पत्थर होता है वो क्या होता है, संगमरमर के अंदर में, मार्बल के अंदर में जो है वो कन्वर्ट हो जाता है। आप लोगों का ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है, मार्बल के अंदर में कन्वर्ट हो जाता है। अब देखिए फ्रेंड्स, ये जो मार्बल है, इस ये आज ताजमहल के अंदर में लगा हुआ है और लोग इसको देखने के लिए जाते हैं। एक समय ये चूना पत्थर हुआ करता था, तो आप, आप लोग भी समझ जाइए, आज आप चूना पत्थर हो, ठीक है, जब ज्ञान की हीट में और तपस्या की आग में, प्रेशर में आप तपोगे ना, तब जाकर आपका कायांतरण होगा आपका, आप भी मेटामॉर्फिक रॉक बन जाओगे, मार्बल जैसे आप लोग बन जाओगे। एक हीरा जो होता है ना वो कोयला होता है, उसके ऊपर में भी हीट प्रेशर बहुत जब बहुत ज़्यादा लगता है ना, तब जाके जो है वो आप लोगों का इतना कीमती बनता है। तो इतिहास गवाह है, और अब तो ज्योग्राफी भी गवाह है आप लोगों की, ज्योग्राफी का पार्ट है ये, तो ज्योग्राफी भी गवाह है इतिहास के साथ साथ में अब तो आपकी, कि भाई जो तपा है, जिसने प्रेशर को सहा है, वही जो है वो आगे बढ़ा है। विपरीत परिस्थितियां मजबूत इंसान पैदा करती है और सरल परिस्थितियां कमजोर इंसान पैदा करती है। जब विपरीत परिस्थितियां हो तब आप और ज्यादा मजबूत जो है यहाँ पर में बन रहे हो, ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। तो मेहनत ऐसे ही करते रहना है आप लोगों ने, आप बहुत मजबूत बन के निकलोगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग फ्रेंड्स, यहाँ पर में लाइमस्टोन जो है जब हीट और प्रेशर पड़ता है इस पर तो वो मार्बल बन जाता है। तो जब जब ताजमहल देखो, संगमरमर देखो, तो याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स कि वो एक समय में लाइमस्टोन हुआ करता था, ठीक है। चलिए, who is known as architect of Indian planning, भारतीय जो आप लोगों की योजना है या नियोजन है उसका निर्माता किसको कहा जाता है, ये आप लोग बताओगे। लाइक एंड शेयर करते रहिए सभी लोग जल्दी जल्दी से। ओके, तो यहाँ पर मैं आप लोगों को क्या कहा जा रहा है कि भाई भारतीय जो प्लानिंग है उसका पिता किसको कहा जाता है, architect of planning in India. तो हाँ, पीसी महालनोबिस, ठीक है, पीसी महालनोबिस, प्रशांत चंद्र महालनोबिस जो थे फ्रेंड्स, इनको जो है आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन प्लानिंग कहा जाता है, ये याद रखना है आप लोगों ने। हमारे भारत के अंदर में पंचवर्षीय योजना की शुरुआत जो है वो हुई थी आपकी 1951 के अंदर में, 1951 से 56 तक आपकी पहली पंचवर्षीय योजना चली थी, first five year plan, five year plan, five year plan भी हमने रशिया से, यूएसएसआर से ही लिया था उधर, ठीक है। फिर 1956 से लेकर 1961 तक दूसरी पंचवर्षीय योजना चली, सेकंड वाली। ये जो सेकंड वाली पंचवर्षीय योजना थी ना, ये पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी, पीसी महालनोबिस मॉडल के ऊपर में। इसको पीसी महालनोबिस जवाहरलाल नेहरू मॉडल भी बोला जाता है, महालनोबिस जवा महालनोबिस नेहरू मॉडल भी इसको बोलते हैं। ये पीसी महालनोबिस जो थे भारत के अंदर में जो है फ्रेंड्स, सांख्यिकी के भी जनक माने जाते हैं, सांख्यिकी क्योंकि ये सांख्यविद थे, स्टैटिस्टिशियंस थे। इन्हीं के जन्मदिन के अवसर पर 29 जून को, 29 जून को, 29 जून को इनका जो जन्मदिन होता है, इस दिन हम नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे मनाते हैं, national statistics day, statistics day मनाते हैं, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है आप लोगों ने। राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस किसके जन्मदिन पर मनाया जाता है? पीसी महालनोबिस के, ठीक है। और कब मनाया जाता है? 29 जून को। अब आप लोगों में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कि सर ये सांख्यिकी में क्या है, इतना बड़ा क्या चीज हो गई। अरे मेरे लाल, मुझे बताओ कि जब तक हमें पता नहीं चलेगा कि भारत के अंदर में कितने लोग रहते हैं, ठीक है, तब तक हम अच्छे से योजना कैसे बना पाएंगे। संख्या होना चाहिए कि नहीं होनी चाहिए हम लोगों के पास में? अगर हमें पता नहीं होगा कि कितने लोग जो है गरीबी रेखा के नीचे रहते हैं, कितने लोग किसान हैं, कितने लोग जो है, कितने ऐसे किसान हैं जिनके पास में ज़्यादा भूमि है, किसके पास में कम भूमि, हम योजना कैसे बना पाएंगे हम लोग उन लोगों के लिए, है ना। तो संख्या का होना ये बहुत ज़्यादा, स्टैटिस्टिक्स का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है किसी भी योजना को बनाने के लिए और डेवलपमेंट के लिए। तो भारत के अंदर में सांख्यिकी को बढ़ावा देने का काम पीसी महालनोबिस ने किया था, ठीक है। इसी वजह से इनके जन्मदिन पर नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे या राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 29 जून को मनाया जाता है। इसको सभी लोग कमेंट बॉक्स में लिख देंगे जल्दी जल्दी से, ताकि आप लोग आगे में इसको याद रख सके। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे कब मनाया जाता है? 29 जून को मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर में। तो architect of Indian planning, father of Indian national Indian statistics, दोनों के दोनों पीसी महालनोबिस को बोलते हैं, ये याद रखना है। Second five year plan PC Mahalanobis model पर आधारित था। What is the first era of palaeolithic period, ठीक है, प्री हिस्टोरिक पीरियड बेसिकली। तो प्राग ऐतिहासिक काल, उसका पहला वाला ईरा कौन सा था? जब आप लोग नंगू पुंगू होकर जो है जंगलों में घुमा करते थे, पत्थरों की गुफाओं में रहा करते थे, पेड़ पौधों से जो है तोड़ ताड़ के खाते थे, जानवरों का शिकार करते थे, ठीक है, और लिखना पढ़ना आपको नहीं आता था, ठीक है। उस समय काल को प्रागैतिहासिक काल कहा जाता है, जिसका लिखित इतिहास हमारे पास में अवेलेबल नहीं है। ये प्री हिस्टोरिक पीरियड मतलब जिसका लिखित इतिहास अवेलेबल नहीं है, उससे पहले वाला काल, लिखित इतिहास के पहले वाला काल, प्री हिस्टोरिक पीरियड, उसको हमने तीन कालखंडों में बांटा हुआ है। पैलियोलिथिक पूरा पाषाण, ठीक है, मेजोलिथिक मध्य पाषाण और नियोलिथिक नौ पाषाण। इसमें हमने अलग अलग तरह से हम लोग रहते थे, इसी वजह से हमने तीन कालखंडों में बांटा हुआ है वो प्री हिस्टोरिक पीरियड को, प्रागैतिहासिक काल को, जब हम पत्थरों की गुफाओं में रहते थे और जो है बाकी जानवरों की तरह ही थे लगभग लगभग, ठीक है। तो पैलियोलिथिक एज के अंदर में हम जो है फ्रेंड्स आइस एज चल रहा था पृथ्वी के ऊपर में उस समय में, तो ज़्यादातर ज़मीन बर्फ़ से घिरी हुई थी, तो बहुत ज़्यादा हम लोगों ने मतलब शाकाहारी भोजन वगैरह की शुरुआत नहीं की थी। बहुत लंबा चला ये समय काल, ठीक है। इंसानी जीवन का 99% जो हिस्सा है वो पैलियोलिथिक एज में ही बीता है, पूरा पाषाण युग में, लॉन्गेस्ट पीरियड है। फिर कुछ पर्यावरण में परिवर्तन देखने मिलते हैं मेसोलिथिक एज में, मध्य पाषाण युग में। फिर खेती की शुरुआत नियोलिथिक नौ पाषाण युग के अंदर में हुई। तो इस तरीके से तीन कालखंड में बांट सकते हैं। तो अब अब तो बता दो, अब तो बता दो कि प्री हिस्टोरिक पीरियड का पहला वाला कालखंड कौन सा था आप लोगों का, ठीक है, कौन सा था अब बता दो, अब तो आपको समझा दिया आप लोगों को, ठीक है। तो पैलियोलिथिक एज जो है आपका पूरा पाषाण काल, ये सबसे लंबा कालखंड है, ठीक है। एसएससी जीडी की एग्जाम में आ चुका है ये क्वेश्चन ऑलरेडी आप लोगों का, आगे में पूछे जाने की संभावना बहुत अधिक है इसकी, तो इसको याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। चलिए नाउ फ्रेंड्स, बुर्ज होम जो कि एक नियोलिथिक साइट है, कहां पर में स्थित है? तो बुर्ज होम नौ पाषाण युग में लोग यहां रहा करते थे, इस कालखंड के अंदर में, ठीक है, इस कालखंड में लोग रहा करते थे वहां पर में। तो आपका एक नंबर तो यहां भी बन जाएगा कि बुर्ज होम किस प्रकार की साइट है, पैलियोलिथिक है, मेसोलिथिक है या नियोलिथिक है। तो आप लोग कमेंट करके बताओ और एक नंबर लेकर जाओ यहां से, आप लोग कमेंट कर देंगे बुर्ज होम कैसी वाली साइट है, या आपने कमेंट करना है। तो ये कहां मिलेगा आपको, जम्मू कश्मीर में। यहां पर मैं क्या होता था बुर्ज होम में, ठीक है, यहां पर मैं पहली बात तो मैं आपको बता दूं, यहां पर मैं लोग जो है गड्ढा बनाकर घर में रहा करते थे, गर्त आवास बोलते थे उसको, गर्त आवास, ठीक है, गर्त आवास, इंग्लिश में उसको कहा जाता है पिट हाउस, पिट हाउस, ठीक है। गड्ढों में रहा करते थे, ऐसे गड्ढों में सीढ़ी उड़ी बना के मस्त पैकी गड्ढों में रहा करते थे वो लोग। एक दो तरीके होते हैं ना, एक तो आप ऐसी बिल्डिंग बना सकते हो या तो गड्ढों में बना सकते हो, उनको गड्ढा बनाने में ज़्यादा आसान लगता था तो गड्ढे में बना के रहते थे वो लोग, ठीक है। दूसरी चीज़ आपको याद रखना है, जब भी मर जाते थे, मान लीजिए ये राजू है, ठीक है, ये बुर्ज हो में, बुर्ज होम में रहता था नियोलिथिक साइट के अंदर में, अब ये मर गया, ठीक है, राजू मर गया। अब जब राजू मर गया उसको दफना दे दिया हम लोगों ने यहाँ पर में राजू को, तो क्या किया जाता था, राजू का जो डॉगी है, ठीक है, अब एडजस्ट कर लेना, मेरा डॉगी ऐसे ही बनेगा, ठीक है, तो डॉगी है मान लो, तो ये डॉगी को भी क्या किया गया, साथ में उसके दफना दिया जाएगा, उसके साथ में दफना दिया जाएगा मारकर। ये ऐसा माना जाता था कि भाई जब ये इंसान मर गया है तो दूसरी दुनिया में जाएगा वो, लाइफ आफ्टर डेथ, तो कोई ना कोई तो साथी होना चाहिए ना यहाँ पर, मैं अकेला अच्छा नहीं लगेगा बेचारे को, बोर लगेगा, ठीक है। तो दूसरी लाइफ में ये लोग विश्वास रखते होंगे, ऐसा माना जाता है। तो कौन से जानवर को दफनाया जाता था, ठीक है, कौन से जानवर को दफनाया जाता था बुर्ज होम में मरने के बाद, आप लोग कमेंट करके बताओ कौन से जानवर को दफनाया जाता था। तो ये दफनाया जाता था डॉगी को। या फिर कभी-कभी मैं ये भी सोचता हूँ कि हो सकता है कि उसकी पत्नी ने जानबूझ के दफनाया होगा, ये पत्नियां दफनाती होंगी कि ये ना मेरे को इसको पहले से ही शक है बाजू वाली के साथ में, ये बाजू वाली पिछले छः महीने पहले ही मरी है और ये देखो यहाँ पर मैं ये भी मर गया अभी छः महीने बाद ही, ठीक है, मेरे को पक्का पक्का पता है कि ये लोग ना ऊपर जाके ये लोग ये उसके पीछे ही पड़ा रहेगा करके, ओके। तो ये डॉगी को भी साथ में लेकर जा करके भाई कम से कम ध्यान रखेंगे उसके ऊपर में, ये भी हो सकता है सब पत्नियां शक करती होंगी अपने पति के ऊपर में, मुझे क्या पता, हो सकता है, ठीक है। जब इतने ही अंदाजे लगा रहे हैं हम लोग तो ये वाला भी अंदाजा लगा सकते हैं हम, ठीक है। चलिए कोई नहीं, जो भी हो आप लोगों को ये याद रखना है, डॉगी को दफनाया जाता था साथ में, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका, ये पूछ सकते हैं।
ठीक है, चलिए, तो बुर्जहोम यहाँ पर मैं आप देख सकते हो फ्रेंड्स, जम्मू कश्मीर के अंदर में मिलेंगे आपको बुर्जहोम नाम की जगह, नियोलिथिक साइट है, नौपाषाण युग की साइट। ठीक है, चलिए लाइक एंड शेयर करते रहेंगे सभी लोग जल्दी जल्दी से। जिन लोगों ने UP Pariksha चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग चैनल को सब्सक्राइब भी कर देंगे। Now friends, प्रांतों में द्वैध शासन डायआर्की के उन्मूलन की स्तुति किसके द्वारा की गई थी? अब यहां पर मैं जो है ना काफी सारे लोगों के तो यहां पर मैं होश उड़ जाएंगे, सर ये क्वेश्चन तो पहले समझे फिर आंसर बताएंगे कि क्या चीज क्या है। ठीक है, तो मैं आपको समझाता हूँ फ्रेंड्स आसान भाषा के अंदर में, टेंशन नहीं लेना है आप लोगों ने। सबसे पहले तो ये डायआर्की क्या होती है ये समझो। कहीं पे भी द्वैध शासन या डायआर्की का मतलब होता है कि एक जगह पर दो सत्ता के केंद्र हो, मतलब दो लोग जो है या दो अलग-अलग, अ, जो है प्रशासन हो जो एक ही जगह पे शासन कर रहे हैं। मान लो एक इलाका है, यहां पर में ये लोग भी शासन कर रहे हैं और ये लोग भी शासन कर रहे हैं, ठीक है, तो उसको द्वैध शासन या डायआर्की बोला जाता है। तो हमारे भारत में अंग्रेजों के समय में ग्यारह अलग-अलग प्रांत थे, जैसे उत-, यूनाइटेड प्रोविंस, बिहार, ठीक है, अ, उड़ीसा, बंगाल, आसाम, यहाँ मध्य प्रांत, बॉम्बे प्रांत, मद्रास प्रांत, ठीक है, यहाँ पर मैं आप लोगों का North West Frontier Province, British Balochistan, ऐसे अलग-अलग ग्यारह प्रांत हुआ करते थे। ठीक है, तो उन प्रांतों में क्या था कि वहां पर में होता था एक गवर्नर, गवर्नर, और वहां पर में चुनाव होकर सरकार भी बनाई जाती थी। आप लोगों में से कई सारे लोगों को आश्चर्य होगा कि क्या सर अंग्रेजों के समय में भी चुनाव होते थे? जी हाँ, अंग्रेजों के समय में भी चुनाव होते थे। भारत की करीब करीब दस प्रतिशत आबादी ऐसी थी जिनको वोट देने का अधिकार था। पैसे टैक्स के आधार पर, एजुकेशन के आधार पर केवल दस प्रतिशत लोग ऐसे थे जो वोट देते थे और चुनाव भी होते थे, सरकार वगैरह भी बनती थी छोटे मोटे लेवल पे, ज्यादा अधिकार नहीं थे भारत की सरकार, इन प्रांतों की सरकार को, लेकिन होते थे। तो कुछ अधिकार गवर्नर के पास होते थे, गवर्नर कुछ फैसले लेता था और कुछ जो चुनी हुई सरकार है वो फैसले लेती थी। तो इस तरीके से प्रांत में डायआर्की थी, द्वैध शासन पद्धति थी। इसको लागू किया गया था उन्नीस सौ उन्नीस के कानून के जरिए प्रांतों के अंदर में। बट ये बहुत बड़ा फेलुअर साबित हुआ और उसको हटाने की, ठीक है, उसको उन्मूलन मतलब हटाना, तो इसको हटाने की पेशकश की गई थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ पैंतीस के अंदर में। यहां पर मैं लगाया गया, यहां से हटा दिया गया उन्नीस सौ पैंतीस में। तो अगर अब यहां दो क्वेश्चन बन गए आप लोगों के, देखो सभी लोग सुनो, मेरे को अभी बताते जाना जो मैं पूछूंगा। डायआर्की, द्वैध शासन पद्धति प्रांतों में कब लगाई गई? अगर ये क्वेश्चन आ जाए तो उन्नीस सौ उन्नीस के कानून के तहत लगाई गई थी प्रांत में, कि गवर्नर और जो सरकार है, जो मंत्रिमंडल रहेगा, ठीक है, विधानसभाओं के द्वारा चुना गया, वो दोनों के दोनों जो है चलाएंगे उस प्रांत को। तो भाई ऑब्वियसली बात है, भसड़ मचेंगी दोनों के बीच में, है ना, चाहे आपने काम बांट दिया हो लेकिन फिर भी वो भसड़ मचनी मचनी है, दो लोग अगर एक साथ शासन चलाएंगे तो। तो ये चीज थी उन्नीस सौ उन्नीस में लगाया गया था प्रांतों में, हटाया कब गया प्रांतों में? उन्नीस सौ पैंतीस के अंदर में। ये दोनों याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। लगाया गया उन्नीस सौ उन्नीस में, हटाया गया उन्नीस सौ पैंतीस के अंदर में। तो यहाँ हटाने वाला क्वेश्चन पूछा था ना आप लोगों से, इसी वजह से आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ हटाने वाला पूछा गया था।
ये बहुत ही एक, जो है ना फ्रेंड्स, एक बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा जो है कंसेप्ट है, बट आप लोग कितने आसानी से समझ गए यहाँ पर में। मतलब आप इंटेलिजेंट बच्चे हो, आप समझदार लोग हो, आप बहुत आसानी से एग्जाम क्लियर कर लोगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर में हमारे आगे के क्वेश्चन की तरफ में। जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था 1919, अभी हमने 1919 के कानून की बात की, बहुत सारी चीज़ें उसके अंदर में की गई थी, प्रांतों में डायरकी लगाई गई, ठीक है, भारत के अंदर में सिविल सर्विसेज भारत के अंदर में भी ऑर्गेनाइज किया जाएगा लंदन के साथ साथ में, वो वाली बात इसके अंदर में की गई थी, ठीक है। और लोकल गवर्नमेंट को इंट्रोड्यूस किया गया आधिकारिक तौर पर भारत के अंदर में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के जरिए। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के जरिए हुई थी। इस एक्ट को, इस कानून को एक और नाम से जाना जाता है, इसको आप लोग कहते हो फ्रेंड्स मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड रिपोर्ट, ठीक है। कैसे? 1919 के अंदर में ये जो मॉन्टेग्यू भैया थे, ये भारत के secretary of state for India थे, ठीक है, भारत के मामलों के सचिव, secretary of state for India. ये ब्रिटेन में रहते थे, लंदन में। ब्रिटेन की सरकार में कोई मंत्री होता था जिसको secretary of state for India बना दिया जाता था। और एक भारत में रहने वाला जो सबसे बड़ा अधिकारी होता था अंग्रेजों का, उसको वायसराय बोलते थे। तो लॉर्ड चैम्सफोर्ड भारत के वायसराय थे उस समय में, ठीक है, 1919 में। तो वायसराय कौन थे 1919 में? लॉर्ड चैम्सफोर्ड। और secretary of state for India, Bharat के मामलों के सचिव थे लॉर्ड मॉन्टेग्यू। तो मॉन्टेग्यू और चैम्सफोर्ड ने दोनों ने मिलकर यहाँ पर में की थी ये सारी की सारी, चंगू मंगू ये दोनों थे, ओके, चंगू मंगू, अरे यार बन भी गए ये तो चंगू मंगू, ठीक है। तो ये चंगू मंगू थे दोनों के दोनों, तो इन लोगों ने मिलकर बनाया था, इसी वजह से इसको 1919 के कानून को मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड रिपोर्ट भी कहा जाता है, ये याद रखना है। 1909 वाला जो है आपका, ठीक है, उसको कहा जाता है मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स, 1909 वाले को काउंसिल एक्ट, काउंसिल एक्ट 1909 को कहा जाता है आप लोगों का मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स या फिर मॉर्ले मिंटो रिपोर्ट, ठीक है, दोनों ही नाम से इसको जानते हैं। अब मैं यहाँ पर मैं आपको एक और तरफ में लेकर जाना चाहूंगा आप लोगों का ध्यान। 1919 की बात निकली ही है तो 1919 के अंदर में दो घटनाएं घटी थी आप लोगों की, ठीक है। 1919 में एक आया था आप लोगों का Rowlatt act, Rowlatt, Rowlatt act. तो रॉलेट एक्ट जब आया उस समय में भारत के वायसराय कौन थे, ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में आया तो आंसर क्या करोगे आप लोग मुझे लिखकर बताओ। और अगर आपसे बोला जाए कि जालियनवाला बाग हत्याकांड जब हुआ था, जालियनवाला बाग, ठीक है, जालियनवाला, ठीक है, जालियनवाला बाग जो हत्याकांड था वो जब हुआ उस समय भारत का वायसराय कौन था? तो ये दोनों ही क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना बनती है आप लोगों की कि भाई भारत का रॉलेट एक्ट जब भारत के अंदर में इंट्रोड्यूस किया गया कौन था? अरे भाई 1919 में लॉर्ड चैम्सफोर्ड था ना, अभी तो बताया। जालियनवाला बाग हत्याकांड जब अब 13 अप्रैल 1919 को हुआ उस समय में भी लॉर्ड चैम्सफोर्ड ही था भारत का वायसराय। तो ये दोनों के दोनों के समय में लॉर्ड चैम्सफोर्ड जो है भारत के वायसराय थे, ये याद रखना है आपने। ओके, माइकल ओ ड्वेयर जो है वो पंजाब के लेफ्टिनेंट गवर्नर थे, ओ ड्वेयर, ठीक है। पूरे भारत का वायसराय था लॉर्ड चैम्सफोर्ड, लेकिन ये जो जालियनवाला बाग हत्याकांड हुआ था अमृतसर के अंदर में, मतलब पंजाब में, तो पंजाब का लेफ्टिनेंट गवर्नर था माइकल ओ ड्वेयर, ठीक है, वो अलग था, ठीक है।
Now friends ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन आप लोगों का, आपको बताना है निम्न में से कौन सा अनुच्छेद भारत के महान्यायवादी से संबंधित है, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, ठीक है, ये बताएंगे आप सभी लोग, जल्दी जल्दी से बताइए यहां पर मैं, अटॉर्नी जनरल बताओ जल्दी जल्दी। और साथ ही साथ में आप लोग मुझे ये भी बता दोगे भारत का करंट अटॉर्नी जनरल कौन है। बहुत बढ़िया। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर हम लोग यहाँ पर में बात करेंगे कि अटॉर्नी जनरल की, तो महान्यायवादी ये केंद्र सरकार का, ठीक है, आप इसको सिंपल भाषा में समझो तो केंद्र सरकार का वकील है, केंद्र का वकील, ठीक है, केंद्र सरकार का वकील होता है ये, ऐसा समझ लीजिए आप लोग, अटॉर्नी जनरल। ओके, केंद्र सरकार की तरफ से जितने भी मामले हैं उनके लिए सबसे बड़ा जो अधिकारी है वो यही है। आर्टिकल नंबर 76 के अंदर में इनके बारे में बात की गई है, आर्टिकल नंबर 76 में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम्स के अंदर में ऑलरेडी ये क्वेश्चन आ चुका है आप लोगों का। Now friends, अब मैं आप लोगों को एक चीज बताना चाहूंगा यहां पर मैं, ठीक है, अगर आप लोगों से बोला जाए कि ठीक है highest law officer of India कौन है, हाईएस्ट लॉ ऑफिसर, ठीक है, लॉ ऑफिसर सबसे बड़ा कानूनी अधिकारी कौन है इंडिया का, लॉ ऑफिसर ऑफ इंडिया। ये क्वेश्चन आया था आपका पश्चिम बंगाल की पीसीएस एग्जाम में अभी, highest law officer of India, Bharat का सबसे बड़ा लॉ अधिकारी कौन है, तो आप लोगों का आंसर हो जाएगा friends attorney general of India, ठीक है। इसके अलावा अगर आप लोगों से पूछा जाए एक क्वेश्चन कि कौन सा एक अधिकारी होता है जिसको संसद में बैठने का अधिकार है, संसद का सदस्य नहीं होता वो, संसद का सदस्य, ठीक है, सदस्य नहीं है, फिर भी संसद की बैठक में भाग लेने का अधिकार है उसको, बैठक में भाग लेने का अधिकार है, लेकिन वोट नहीं कर सकता क्योंकि वो संसद का सदस्य नहीं है, भाग ले सकता बैठक में लेकिन वोट नहीं कर सकता, तो कौन है वो? तो वो भी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया है, संसद की बैठक में भाग ले सकता है सदस्य ना होते हुए भी, लेकिन वोट नहीं कर सकता। अच्छा, एक और चीज आपको बताता हूं, ये अटॉर्नी जनरल भैया जो है भारत में, इंडिया में किसी भी कोर्ट में जा सकते हैं, किसी भी कोर्ट में इन, इनको ऑडियंस होने का अधिकार है, किसी भी कोर्ट में जा सकते हैं, इनको रोका नहीं जा सकता। भारत के किसी भी कोर्ट में जाकर ऑडियंस होने का इनको अधिकार है, नहीं जा, इनको रोका नहीं जा सकता अटॉर्नी जनरल को। अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है इनकी नियुक्ति, ये याद रखना है आप लोगों ने, राष्ट्रपति, ठीक है, राष्ट्रपति इनकी नियुक्ति करता है अटॉर्नी जनरल की, ठीक है, अटॉर्नी जनरल की, ये भी याद रखोगे आप लोग। सारे के सारे पॉइंट जो भी आप लोगों के बन सकते थे वो बता दिया आप लोगों को यहाँ पर मैं। अगर आप लोग यहाँ पर मैं जितने लोग देख रहे हैं जल्दी जल्दी से फ्रेंड्स सारे लोग एक एक करके एक एक जगह पे हर एक बच्चा अपनी अपनी जिम्मेदारी समझ के इसको शेयर कर देगा, तो मैं आप लोगों को जो है फ्रेंड्स जो स्टेट का जो एडवोकेट जनरल होता है उसके बारे में भी जानकारी आप लोगों को दे दूंगा, ठीक है। जल्दी जल्दी से आप लोग जो है लाइक एंड शेयर करते रहेंगे सभी के सभी लोग। तो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया की बात करेंगे हम लोग, तो आंसर होगा आपको ऑप्शन नंबर सी। मैंने आपसे एक सवाल पूछा था भारत के अटॉर्नी जनरल कौन है, तो आर वेंकट रमनी है, आर वेंकट, वेंकट रमणी, रमणी, आर वेंकट रमनी, ये याद रख लेना आप लोग। आर वेंकट रमनी जो है अभी फिलहाल में भारत के अटॉर्नी जनरल है, ये भी आप लोग याद रख सकते हो, ठीक है। आर वेंकट रमनी सोलहवें नंबर के अटॉर्नी जनरल है अभी भारत के फिलहाल में वो, ठीक है, सिक्सटींथ नंबर के। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर में।
Now friends यहाँ पर मैं आप देख सकते हो आर्टिकल नंबर छिहत्तर में 76 के अंदर में अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के बारे में जानकारी दी गई है आप लोगों को, ठीक है। आर्टिकल नंबर 280 के अंदर में फाइनेंस कमीशन, वित्त आयोग के बारे में बताया गया, ये भी आप लोगों को याद रखना है, वित्त आयोग, ठीक है। आर्टिकल नंबर दो सौ चौ-, तीन सौ चौबीस जो है आपको, उसमें निर्वाचन आयोग, इलेक्शन कमीशन के बारे में जानकारी दी गई है। आर्टिकल नंबर 343 बोलता है कि हिंदी जो है वो ऑफिशियल लैंग्वेज होंगी। ऑब्वियस सी बात है, वहां पर मैं एक सब क्लॉज डाला गया है कि इंग्लिश भी आप लोगों की जो है ऑफिशियल लैंग्वेज रहेंगी कुछ समय तक, ठीक है। पहले 15 साल के लिए लिखा गया था, फिर बाद में उसको और बढ़ा दिया गया, लेकिन हिंदी जो है वो ऑफिशियल, देखो राष्ट्रभाषा नहीं है हिंदी कहीं पे भी, लेकिन ऑफिशियल लैंग्वेज है, ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। चलो now friends एक और चीज होती है आप लोगों की CAG, controller and auditor general of India, जिसको सीएजी बोला जाता है, ठीक है। गिरीश चंद्र मुर्मू अभी फिलहाल में हमारे कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल है हमारे देश के। जितने भी भारत सरकार खर्चा करती है, जो भी चीज़-, सारी चीजें होती है, उन सारी चीजों का लेखा जोखा रखने का जो अधिकार है यहाँ पर में, ठीक है, वो इनके पास में होता है, ये करते हैं यहाँ पर में। तो ये याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स कि कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, ठीक है, नियंत्रण और महालेखा परीक्षक, इनका आर्टिकल कौन सा है, तो इनका आर्टिकल है आप लोगों का आर्टिकल नंबर 148, ठीक है, 148 सीएजी का, ठीक है। तो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल जो है आप लोगों के फ्रेंड्स, इनका आर्टिकल जो है 148 है, ये आप लोगों को याद रखना है। 280 किस चीज का है, ये फाइनेंस कमीशन का है, finance commission of India, finance commission of India, ठीक है, ये याद रखना है। आर्टिकल नंबर 352 जो है ये नेशनल इमरजेंसी से रिलेटेड है, नेशनल इमरजेंसी, राष्ट्रीय आपातकाल, national emergency, emergency, national emergency, ये भी आप लोग याद रख सकते थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, किस संत ने अद्वैतवाद का प्रतिपादन किया है? अद्वैतवाद, अद्वैतवाद का मतलब क्या होता है समझ लीजिए आप लोग। मतलब कि भाई आप, मैं, ठीक है, ये मेरा माइक, ये मेरा चरणदास, चमेली बाई, ठीक है, और पूरी दुनिया और भगवान, हम सब एक ही है, दूसरा कुछ है ही नहीं, हम भगवान के अंश है, ठीक है, और सब पूरा ब्रह्मांड जो है वो एक ही चीज है, कुछ दूसरा है ही नहीं, अद्वैत, दूसरा कुछ है ही नहीं, ठीक है, अद्वैत। तो ये किसने दिया था कंसेप्ट? ये दिया था फ्रेंड शंकराचार्य ने, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने। शंकराचार्य या शंकर इनको कहा जाता है। इनका जन्म 8वीं शताब्दी के अंदर में, एट्थ सेंचुरी में, ठीक है, केरला के अंदर में हुआ था, ओके। तो अद्वैतवाद के प्रतिपादक है ये शंकराचार्य, ये याद रखना है आप लोगों ने। वैसे अगर आप लोग बोलोगे तो एक और चीज आपको बताऊं, इसका अपडेटेड वर्जन एक और आया था, ठीक है, विशिष्ट अद्वैतवाद, विशिष्ट अद्वैतवाद, अद्वैतवाद, विशिष्ट मतलब स्पेशल तरीके का अद्वैतवाद, वो दिया था रामानुजाचार्य ने, रामानुजाचार्य ने दिया था। रामानुजाचार्य जो है इनका जन्म हुआ था 11वीं शताब्दी के अंदर में तमिलनाडु में, ठीक है। रामानुजाचार्य ने विशिष्ट अद्वैतवाद दिया था। उसमें उन्होंने कहा था कि शंकराचार्य ने जो बोला है ना वो बात सही है कि भाई अद्वैतवाद होता है, कोई दूसरा होता ही नहीं, मान लिया। लेकिन एक होते हुए भी हम अलग अलग है। इसका एग्जाम्पल मैं आप लोगों को देता हूं, पति पत्नी, ठीक है। आप लोग बोलते हो कि अब हम एक है, अरे तो क्या घुस गए एक दूसरे के अंदर में आप लोग? नहीं ना, अब एक हो मान लिया, लेकिन अलग अलग भी तो हो ना। तो वही चीज यहां पर मैं रामानुजाचार्य ने बोली कि भाई आप और भगवान एक ही है, फिर भी अपनी अपनी स्वतंत्र सत्ता बनाए रखते हैं, अलग अलग भी है आप लोग, एक भी हो और अलग अलग भी हो। तो विशिष्ट प्रकार का अद्वैतवाद, ठीक है, विशिष्ट प्रकार का अद्वैतवाद यहां पर मैं ये रामानुजाचार्य ने बोला था। तो विशिष्ट अद्वैतवाद बोला जाए तो रामानुजाचार्य, और सिर्फ अद्वैतवाद बोला जाए तो शंकराचार्य। दोनों के दोनों मैंने आप लोगों को बता दिया, खत्म, ठीक है। अब और भी कुछ चीजें हैं, ये तो बस शुरुआत है, अभी आगे देखिए आप लोग, ठीक है। तो यहां पर मैं शंकर जो थे उन्होंने अद्वैत का कंसेप्ट दिया था, ओके। उसके बाद में मैंने आप लोगों को बताया कि रामानुज या रामानुजाचार्य जो थे उन्होंने विशिष्ट अद्वैतवाद का संदेश जो है कंसेप्ट दिया था। अब यहां पर मैं आते हैं हमारे माधवाचार्य, ठीक है। ये बोले मैं क्यों पीछे रहूं, तुम लोग सब लोग कुछ ना कुछ दे रहे, मैं भी कुछ ना कुछ दूंगा, ठीक है। तो इन्होंने बोले तुमने अद्वैतवाद दिया, इसने विशिष्ट अद्वैतवाद दिया, मैं दूंगा डुअलिज्म, द्वैतवाद। सब अलग अलग है भाई, कोई किसी में कुछ नहीं मिल रहा, सब अलग है, भगवान अलग है, तुम अलग हो, ये चमेली बाई अलग है, चरणदास अलग है, सब अलग अलग है, ठीक है, सब अलग अलग है, सब अलग अलग। तो माधवाचार्य ने डुअलिज्म का कंसेप्ट दिया था, द्वैतवाद। बोले कोई कुछ, कोई ऐसा कुछ नहीं है यहाँ पर मैं कि भगवान और तुम्हें कोई, ये सब फालतू बातें बोलने की बातें, बोले सब अलग अलग है, जैसा दिख रहा वैसा का वैसा है। तो माधवाचार्य ने क्या बोल दिया यहाँ पर मैं, सब अलग अलग है, डुअलिज्म का। अब वल्लभाचार्य आए, वो बोले यार मैं भी कुछ दूंगा, ठीक है, ये तो गलत बात है, मैं भी खेलूंगा, मैं भी खेलूंगा। तो वल्लभाचार्य जो है उन्होंने पुष्टि मार्ग दिया था, पुष्टि मार्ग। पुष्टि मार्ग में उन्होंने बोला कि अगर भगवान को पाना है तो कुछ मत करो, बस भगवान को याद करो, भगवान को याद करो, भगवान प्रसन्न होंगे और तुमको जो है मुक्ति दे देंगे, ठीक है। इन्होंने पुष्टि मार्ग के लिए चुना कृष्णा जी को, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि कृष्ण भगवान की भक्ति करो, यही पुष्टि मार्ग है और इसी से तुमको जो है क्या मिल जाएगा, मोक्ष मिल जाएगा, तुम लोगों को जो है वो आ, मुक्ति मिल जाएंगी। तो पुष्टि मार्ग वल्लभाचार्य, माधवाचार्य ने डुअलिज्म दिया, शंकर ने अद्वैतवाद और रामानुजाचार्य ने विशिष्ट अद्वैतवाद। तो ये थोड़ा सा याद रख लेना आप लोग, इंपॉर्टेंट है, कोई भी पूछ सकते हैं आप लोगों से। पुष्टि मार्ग किसने दिया था? तो माधवाचार्य ने दिया था, ये याद रखे, ये आप लोगों का वल्लभाचार्य ने दिया था। ये क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछूं क्या नेक्स्ट लेक्चर्स के अंदर, मैं किसी भी लेक्चर में लेकर आऊं इनका, मैं आप लोगों का जोड़िया बनाने के फॉर्म में, ठीक है। तो एक क्वेश्चन करते हैं हम लोग जोड़िया बनाने के फॉर्म में, और अलग अलग भी करेंगे इसको। जितने लोग रेडी है हाथ ऊपर करके बता देंगे कि जी सर करवा देना करके, बिल्कुल करेंगे हम। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मैं आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स मैं आप लोगों को एक लिस्ट की झलक दिखाना चाहता हूँ कि तेरी झलक अशरफी, ठीक है, वो क्या अशरफी क्या था यार, वो समझा भी देते यहाँ पर मैं, वो बर्फी अशरफी मतलब क्या है, समझा ही नहीं मेरे को अभी तक वो गाना, किसी को समझा है क्या वो कहना क्या चाहता था वो? तो एक झलक आप लोग इसको यहाँ पर मैं देख लीजिए अच्छे से, बस इसके ऊपर में मैं क्वेश्चन बनाता हूँ पहले, फिर आप लोगों को फिर से उसकी झलक दिखाऊंगा। अब समझो यहाँ पर मैं।
भारत के आज़ादी के बाद में भारत के पहले एजुकेशन मिनिस्टर कौन थे? ठीक है, तो ये आप लोगों को बताना था, बताइए जल्दी से। First education minister of independent India, very good. तो देखिए फ्रेंड्स, अगर हम लोग बात करेंगे यहाँ पर में एजुकेशन मिनिस्टर कौन थे, तो ये थे अबुल कलाम आजाद। ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने, अबुल कलाम आजाद। इनका हैप्पी वाला बर्थडे जो है ये आता है 11 नवंबर को, 11 नवंबर को। ठीक है, इसी दिन हमारे देश में एक स्पेशल वाला दिन मनाया जाता है। कोई बता सकता है कौन सा दिन मनाया जाता है? एक एक क्वेश्चन की मदद से देखिए मैं कितनी सारी जानकारी आप लोगों को दे रहा हूँ। तो इसी वजह से मैं चाहूंगा फ्रेंड्स कि सभी लोग जल्दी जल्दी से लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे सेशन को, और UP Pariksha चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेंगे। आप लोगों को फ्रेंड्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के लास्ट में प्लेलिस्ट भी आप लोगों को मिल जाएंगी, वो प्लेलिस्ट भी अच्छे से देख लेना, जिसमें सारे इस सीरीज के सारे के सारे क्वेश्चन जितने भी मैं करवा रहा हूँ वो आपको सभी मिल जाएंगे उसमें। तो 11 नवंबर को कौन सा वाला दिन आता है जल्दी बताओ? नेशनल एजुकेशन डे, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, नेशनल, ठीक है, एजुकेशन डे, शिक्षा, शिक्षक नहीं है, शिक्षा, education day, national education day इन्हीं के जन्मदिन पर हम लोग 11 नवंबर को मनाते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है आपका, ठीक है, याद रहेगा आप सभी लोगों को। चलो बहुत बढ़िया, ऐसे आप लोग करते रहिए यहां पर मैं फ्रेंड्स। अब मैं फिर से आपको दिखाता हूं ये वाला पूरा का पूरा। देखिए अबुल कलाम आजाद पहले शिक्षा मंत्री थे। अब एक क्वेश्चन आया अभी थोड़े दिन पहले एक एग्जाम के अंदर में कि खाद्य और कृषि मंत्री कौन थे? खाद्य और कृषि मंत्री, खाना, और मुझे खाने से याद आता है प्रसाद, प्रसाद खाएंगे भाई, ठीक है, प्रसाद की खेत, प्रसाद उगाएंगे, प्रसाद उगेगा, खेती वगैरह होंगी तभी तो प्रसाद वगैरह बनेगा। तो राजेंद्र प्रसाद जो है फ्रेंड्स, ये याद रखना है आप लोगों ने, ये खाद्य और कृषि मंत्री थे आजाद भारत के पहले, ऐसे याद रखा था मैंने इसको। उसके अलावा जो है फ्रेंड्स बलदेव सिंह, बल, भाई बल की जरूरत होती है, अगर रक्षा करनी है तो बल की जरूरत होगी यहां पर मैं, जय माहिष्मती बाहुबली वाला, ठीक है, बल आपको चाहिए तो बलदेव सिंह रक्षा मंत्री थे, ये हो गया आप लोगों का यहां पर मैं, ओके, ये याद रखना है आप लोगों ने। उसके बाद में जो है फ्रेंड्स आप लोगों को याद रखना है राजकुमारी अमृत कौर, अमृत, अमृत मिल जाएगा तो भाई आप लोगों की जो है सारी बीमारियां दूर हो जाएंगी। तो स्वास्थ्य मंत्री थी अमृत कौर, राजकुमारी अमृत कौर। देखो पूरी ट्रिक से बन गया यहाँ पर, मेरे को तो लग रहा है कि जानबूझ के ऐसा सोच सोच के बनाया था। जवाहरलाल नेहरू बैठे होंगे वहां पर मैं, अच्छा प्रसाद, चलो राजेंद्र प्रसाद को बना देते हैं यहाँ पर मैं कृषि मंत्री। बलदेव सिंह, अच्छा तुम यहाँ काम करो रक्षा मंत्री बन जाओ। राजकुमारी अमृत कौर, अमृत आया, चलो तुम यहाँ पर मैं स्वास्थ्य, ऐसा हुआ नहीं था एक्चुअल में, ये तो हम लोगों ने कर लिया, ये याद रखना है, ठीक है। चलिए बाकी फ्रेंड्स श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो थे उद्योग और आपूर्ति मंत्री थे यहाँ पर मैं, ये भी याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। स्वतंत्रता के बाद भारत के पहले वित्त मंत्री कौन थे, अगर ये क्वेश्चन आ जाए आप लोगों से तो क्या आंसर करोगे, ये बताइए आप लोग, क्योंकि आगे मैं धीरे धीरे मैं आपको लेकर चल रहा हूं। तो सरदार बलदेव सिंह जो थे ये तो रक्षा मंत्री थे, अभी हम लोगों ने कर लिया यहां पर मैं, देखो एक ऑप्शन तो एलिमिनेट हो गया आप लोगों का। हम लोग धीरे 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 जो है आगे बढ़ते जा रहे हैं। डॉक्टर बी आर आम्बेडकर जो है वो कानून मंत्री थे, लॉ मिनिस्टर थे हमारे भारत के पहले लॉ मिनिस्टर, ठीक है, कानून मंत्री थे, ये याद रखना है आप लोगों ने।
ओके, अब देखो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आर के, ठीक है, आर के शनमुखन, शनमुखम जो चेट्टी थे, ठीक है, आर के एस चेट्टी भी इनको बोला जाता है, आर के शनमुखम चेट्टी, ठीक है, ये भारत के क्या थे फ्रेंड्स, पहले, पहले जो है वित्त मंत्री थे, ये भी आप लोग याद रखोगे, वित्त मंत्री, ठीक है। तो आर के शनमुखम चेट्टी, ठीक है, शेट्टी नहीं है वो, चेट्टी है, चेट्टी। तो आर के शनमुखम चेट्टी जो है ये भारत के पहले वित्त मंत्री थे, ये आप लोग याद रखना है आप लोगों ने, सभी लोगों ने, ठीक है। तो first finance minister of independent India R K Shanmukham Chetty, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने। और आजाद भारत का पहला बजट इन्होंने ही प्रस्तुत किया था। तो अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए, एग्जामिनर जो है वो थोड़ा सा मूड में आए एकदम, ठीक है, बिल्कुल एकदम कि भाई यार घुमा के सवाल पूछूँगा करके आप लोगों से, ठीक है। मैं अभी आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स, ये एक सचिन सर है आप लोगों के, जो आप लोगों को जो है पूरा थिंकर्स वगैरह पढ़ाने वाले हैं, ठीक है, वो भी बिल्कुल एकदम ऐसे ही घुमा फिरा के एकदम आप लोगों के दिमाग की पूरी बत्ती जला देंगे। ओके, बहुत बढ़िया तरीके से आप लोगों को जितने भी पॉलिटिकल थिंकर्स हैं ना, मतलब आप कभी भूल नहीं पाओगे, इतना बढ़िया तरीके से आपको पढ़ाने वाले हैं, ठीक है। उनका काफ़ी लंबा एक अनुभव है और खुद जो है वो ऑफिसर्स के फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो काफ़ी उनको सारी चीज़ें जो है उनको जानकारी है। काफ़ी लंबा समय जो है उन्होंने एजुकेशन फील्ड के अंदर में, टीचिंग के अंदर में, गवर्नमेंट टीचिंग के अंदर में उन्होंने बिताया हुआ है। तो आप लोगों को वो भी पढ़ाने वाले अभी, ठीक है, Teaching pariksha के ऊपर में, तो तैयार रहिए आप लोग एक बहुत बड़े सरप्राइज के लिए। तो आर के शनमुखम चेट्टी जो है फ्रेंड्स, ये याद रखना, इन्होंने भारत का पहला बजट जो है प्रस्तुत किया था। गवर्नर जनरल का पद पहली बार किस अधिनियम के अंतर्गत बनाया गया था? ये क्वेश्चन मैंने कल भी करवाया था आप लोगों को, याद है कि भारत के अंदर में गवर्नर जनरल का पद जो है, ठीक है, भारत के अंदर में गवर्नर जनरल का पद जो है आप लोगों को बताना है, ठीक है, कि कब बनाया गया था। ओके, तो भारत के अंदर में गवर्नर जनरल का पद मैंने आपको बताया कि गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का पद बनाया गया था सबसे पहले, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का पद, ठीक है। तो ये याद रखेंगे आप लोग फ्रेंड्स कि गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का पद बनाया गया था रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के जरिए, ठीक है, 1773 के जरिए ये पद बनाया गया था। ओके, उसके बाद में जो है friends governor general of India का पद बनाया गया था, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का पद, और ये गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का जो पद है आप लोगों का, ये बनाया गया था फ्रेंड्स, ठीक है, आप लोगों का 1833 के कानून के जरिए, ठीक है। और उसके बाद में अगर मैं आप लोगों से बताऊं, वायसराय का जो पद है, वायसरॉय का जो पद है, ये बनाया गया था आप लोगों का 1858 के अंदर में, 1858 के अंदर में, 1858 के अंदर में, ठीक है। तो ये याद रखना है आप लोगों ने। लेकिन सर आपके जैसे ट्रिक्स से लर्न नहीं, देखिए बाबुल त्रिपाठी जी मैं आपको बता दूं, यही क्वेश्चन का मैं अगर एग्जांपल दूं आपको, तो मेरी जो पहली क्लास थी, ठीक है, काफ़ी मतलब बुजुर्ग है वो आपके, ठीक है, आपके मेरे, मेरे गुरु रह चुके हो वो, तो मुझे भी अभी भी याद है कि जब मैं एक समय में, ठीक है, पढ़ा था, तो ये मेरी पहली क्लास थी जब उन्होंने गवर्नर जनरल वायसराय और जितने भी हमारे गवर्नर्स थे उनको वो करवाया था उस समय में, ठीक है, कई साल पहले की बात है। तो आप लोग जो देखोगे ना, जब थिंकर्स वगैरह आप लोग पढ़ोगे उनसे, तो ये सारी की सारी चीज़ें आप लोग जो है वो और ज़्यादा बेहतर तरीके से याद कर पाओगे आप, ठीक है। चलिए, where did madam Cama hoist the first tricolour flag in 1907? ठीक है, 1907 में मैडम कामा जो थी, मैडम कामा, मैडम भिकाजी कामा, इनको किस नाम से जाना जाता है? इनको कहा जाता है मदर ऑफ इंडियन रिवॉल्यूशन, भारतीय, ठीक है, जो क्रांति है उसकी जननी कहा जाता है मैडम भिकाजी कामा को। तो मैडम कामा जो है आपकी, आप लोगों को याद रखना है फ्रेंड्स, मैडम भिकाजी कामा, इन्होंने कहाँ पर मैं तिरंगा फहराया था? पहली बार विदेशी जमीन के ऊपर में झंडा फहराना, फहराया था, ये फहराया गया था स्टुटगार्ट के अंदर में। ये स्टुटगार्ट कहाँ पर में मिलेंगे आप लोगों को, ये भी बता दीजिए आप सभी लोग जल्दी से। स्टुटगार्ट जो है फ्रेंड्स आप लोगों को याद रखना है कि जर्मनी के अंदर में एक शहर है स्टुटगार्ट आप लोगों का, तो वहां पर में ये झंडा फहराया गया था, ठीक है, मैडम भिकाजी कामा के द्वारा स्टुटगार्ट के अंदर में। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। मैंने आप लोगों को एक और चीज़ बताया यहाँ पर मैं कि मैडम भिकाजी कामा जो है ये, अ, भारतीय जो आप लोगों का भारतीय क्रांति की जननी के रूप में भी जानी जाती है ये, ठीक है। स्टुटगार्ट जर्मनी के अंदर में इन्होंने फहराया था झंडा जर्मनी के अंदर में, ओके। चलिए, तो D is the correct answer. Next friends, पुरातात्विक स्थल इनाम गांव कहाँ पर में मिलेगा? इनाम गांव जो है फ्रेंड्स एक ऐसी जगह है आप लोगों की जहां पर मैं, अ, जो है जो इंसान जब मरते थे, ठीक है, जब भी किसी की डेथ होती थी तो उनको नॉर्थ के तरफ में सर रख के दफनाया जाता था। ये राजू फिर से मर गया, ठीक है, यहाँ पर में, तो हमेशा जो है नॉर्थ के तरफ में सर रख के दफनाया जाता था इनाम गांव। ये आप लोगों को मिलेगा फ्रेंड्स महाराष्ट्र में, पुणे के पास में एक जगह है, ठीक है, एक नदी है घोड़ नदी, घोड़ नदी, घोड़, घोड़ नदी है एक, ठीक है, वो नदी है। ये नदी जो है घोड़ नदी आप लोगों की भीमा में जाकर मिल जाती है, भीमा की सहायक नदी है वो, और फिर भीमा जो है वो फाइनली जाकर कृष्णा नदी में मिल जाती है, भीमा जो है वो कृष्णा नदी में मिल जाती है, कृष्णा में। तो ऐसा जो है वो है आप लोगों का। तो घोड़ नदी भीमा की सहायक नदी है और भीमा जो है कृष्णा की सहायक नदी है। तो ये घोड़ नदी के पास में यहाँ पर में बसा हुआ है आपका इनाम गांव महाराष्ट्र के अंदर में, ये आप लोग याद रख सकते थे, ठीक है। याद रहेगा आप सभी लोगों को? चलिए जल्दी जल्दी से बता दीजिए, याद रहेगा कि नहीं रहेगा ये सारी की सारी चीजें आप लोगों को याद रहेगा? चलिए गुड। तो इनाम गांव कहाँ पर में है? महाराष्ट्र के अंदर में, ये याद रखना है आप लोगों ने। यहाँ पर मैं दिखाना चाहूंगा मैं आप लोगों को इनाम गांव यहाँ पर में, महाराष्ट्र के अंदर में, ठीक है। पुरातात्विक स्थल कोल्डी हवा कहाँ पर में? चलो ये तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जल्दी बताइए आप लोग, ठीक है। पुरातात्विक स्थल जो है आप लोगों का कोल्डी हवा आपको कहाँ पर में मिलेगा? Where is archaeological site of Koldihawa located? Koldihawa.
बहुत बढ़िया। तो देखिए फ्रेंड्स, ये आप लोगों को कहाँ पर में मिलेगा? ये उत्तर प्रदेश के अंदर में मिलेगा, ये याद रखना है आप लोगों ने कि पुरातात्विक साइट है आप लोगों की कोल्डी हवा उत्तर प्रदेश के अंदर में। जैसे इनाम गांव आप लोगों का जो है महाराष्ट्र के अंदर में है, वैसे ही कोल्डी हवा आप लोगों का कहाँ पर में है फ्रेंड्स? कोल्डी हवा आप लोगों को मिलेगा उत्तर प्रदेश के अंदर में, ठीक है। ये भी याद रखना। मैप के थ्रू भी आप लोगों को दिखाना चाहूंगा मैं यहाँ पर मैं, ये इनाम गाँव है आप लोगों का और यहाँ पर मैं आप लोग देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर मैं आप लोगों का महागारा और कोल्डी हवा दोनों आप लोगों को जो है वो उत्तर प्रदेश में मिलेंगे। भीमबेटका कहाँ पर में है? भीमबेटका मध्य प्रदेश के अंदर में है। ये पुरातात्विक, ठीक है, पैलियोलिथिक साइट है ये भीमबेटका आप लोगों की। महागाड़ा, महागारा और कोल्डी हवा ये दोनों के दोनों उत्तर प्रदेश में है। चिरांद कहाँ पर में है? चिरांद, चिरांद जो है बिहार में है, सारण डिस्ट्रिक्ट में, बिहार के सारण डिस्ट्रिक्ट में। कई सारे लोग ना मेहरगढ़, मेहरगढ़ और महागारा में कंफ्यूज होते हैं। अरे मेहरगढ़ पाकिस्तान में है आज के बलूचिस्तान में मेहरगढ़, ठीक है। और वही अगर मैं बात करूं महागारा की, तो महागारा ये उत्तर प्रदेश में है। तो मेहरगढ़ अलग है और महागारा अलग है, ठीक है। भीमबेटका कहाँ पर मैं जल्दी बता दो आप लोग, ठीक है, कौन से राज्य में भीमबेटका? यहाँ पर मैं आपको बहुत सारे शैल चित्रकला मिली है आप लोगों को, शैल चित्रकला है, ये भी याद रखना है आपने, ठीक है। चलिए now friends, Harappa के अंदर में एक डांसिंग गर्ल आपको मिली है, dancing girl, the famous dancing girl statue of Harappa civilization was made using, कौन से मटेरियल से बनाई गई थी? पत्थर से, सोने से, टेराकोटा से, ब्रॉन्ज से, किससे बनाई गई थी? मेरे को तो कभी-कभी, मैंने पहले भी बताया आप लोगों को, मेरे को तो, तो किसी एंगल से ये डांस करते हुए दिख नहीं रही है, मेरे को ऐसा लग रहा है किसी का इंतजार कर रही है, आया नहीं, समार लेने भेजी थी इसको, मेरे को लग रहा फिर कंचे खेलने बैठ गया ये, ये लड़का ना हाथ से निकल गया करके, इंतजार करते हुए खड़ी है कोई लड़की, उसको जबरदस्ती बोल दिया डांस कर रही है करके, ठीक है। चलो कोई नहीं, डांसिंग गर्ल तो डांसिंग गर्ल, तो डांसिंग गर्ल जो है आप लोगों के नृत्य करते हुए लड़की, ये ब्रॉन्ज से बनी हुई मूर्ति है आपकी, कांसे से, ठीक है। कांसा कौन सी दो चीजों से बनाया जाता है ये भी बता देंगे आप लोग। तो कांसा जो है फ्रेंड्स ये याद रखना है आप लोगों ने, ये बनाया जाता है कॉपर और टिन से मिलाकर, ठीक है, कॉपर और टिन, तांबा, ठीक है, तांबा और टिन को अगर बहुत ज़्यादा ही आप लोगों के एग्जामिनर को जो है ना यहाँ पर मैं हिंदी देसी लगा के आया होऊंगा तो तांबे का भी वो जो है ना वो हिंदी कर देगा वो रांगा, ठीक है। तो इसको रांगा भी बोला जाता है टिन को, रांगा, ये याद रखना है। वैसे तो अदरवाइज ये लोग तो टिन ही बोलते हैं मैक्सिमम टाइम जो है, ठीक है। चलिए now friends, आप लोगों को याद है मैंने आप लोगों को क्वेश्चन कराया था मत्त विलास प्रहसन के लेखक कौन है, ठीक है, करवाया था कि नहीं करवाया था आप लोगों को मत्त विलास प्रहसन, ठीक है। अभी मैं आप लोगों को फ्रेंड्स बहुत बड़ा वाला मोटिवेशन देने वाला हूँ, बहुत ही बड़ा वाला मोटिवेशन आप लोगों के खिदमत में, ठीक है। जल्दी जल्दी से बताइए यहाँ पर मैं इस क्वेश्चन का आंसर पहले तो आप लोग, ठीक है। छह लाख चालीस हजार रुपए के लिए आप लोगों के सामने, ठीक है, ये क्वेश्चन रहा आपके स्क्रीन के ऊपर में। Which of the following kings authored the play Matta Vilas Prahasan? कल लेक्चर में करवाया कि नहीं करवाया मैंने? कल कल वाले लेक्चर में, पिछले लेक्चर में करवाया ना आपको? केबीसी के अंदर में ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया फ्रेंड्स, छह लाख चालीस हजार के लिए यहां पर मैं, ठीक है। जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा आप लोगों का जी।
तो वो तो आंसर कर नहीं पाई थी मैडम, उन्होंने फ्लिप कर दिया था इस क्वेश्चन को, बट आप लोग फ्लिप नहीं करोगे फ्रेंड्स, ठीक है। आप लोग इसका आंसर जरूर लगाओगे। और आप लोगों को पता है मैंने आपको कल ही पढ़ाया था ये क्वेश्चन, यूपी यूडीए एलडीए में ऑलरेडी आ चुका है, महेंद्र वर्मन एक। तो आंसर क्या होगा यहाँ पर में, महेंद्र वर्मन एक, B is the correct answer. तो कितने लोग हैं यहाँ पर में जिन लोगों ने छह लाख चालीस हजार रुपए जीत लिए हैं आप लोगों में से? जल्दी जल्दी से हाथ ऊपर करके बताओ, छह लाख चालीस हजार रुपए के विजेता कितने लोग हो चुके हैं? तो पिछला ही लेक्चर कल वाला, तो वो लेक्चर की लिंक आपको मिल जाएंगी डिस्क्रिप्शन में, वो लेक्चर अच्छे से देख लेना। मैं आपको बता रहा हूँ ये सारी की सारी जो सीरीज है बहुत ज्यादा काम की है आप लोगों की, ठीक है। चलिए, तो मत्तविलास प्रहसन महेंद्र वर्मन एक, महेंद्र वर्मन एक कौन से वंश के राजा थे? महेंद्र वर्मन एक जो है फ्रेंड्स ये याद रखना है आप लोगों ने, पल्लव वंश के राजा थे, ये भी याद रखना है, पल्लव राजा थे, पल्लव वंश के राजा, ठीक है। पुलकेशिन दो ने उनकी हत्या कर दी थी। चलो now friends, आपको बताना है कि भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा एक अधिकार आपातकाल में छीना नहीं जा सकता? आपातकाल, ठीक है। चलो देखिए फ्रेंड्स, आपातकाल बेसिकली आप लोगों का जो नेशनल इमरजेंसी होती है आप लोगों की, राष्ट्रीय आपातकाल, ये लगाया जाता है आर्टिकल नंबर 352 के जरिए, आर्टिकल नंबर 352 के जरिए लगाया जाता है, ठीक है। आर्टिकल नंबर 352 के जरिए लगाया। अब ये जो आर्टिकल नंबर 352 के जरिए जब आप आपातकाल लगाते हो तो जो फंडामेंटल राइट्स है आपके, ठीक है, फंडामेंटल राइट्स पार्ट नंबर 3 के अंदर में दिए गए हैं संविधान के, ये इनको छीना जा सकता है आप लोगों से। बट आर्टिकल नंबर 20 और आर्टिकल नंबर 21 को कभी आपसे नहीं छीना जा सकता। आर्टिकल नंबर 20 और आर्टिकल नंबर 21 ऐसे दो आर्टिकल से वो किसी भी कंडीशन में, किसी भी सूरत में आपसे नहीं छीने जा सकते। तो उसी में आर्टिकल नंबर 21 जो है वो है आपका जीवन जीने का अधिकार, ठीक है, जीवन जीने का अधिकार आपसे नहीं छीना जा सकता। आर्टिकल नंबर 20 जो है फ्रेंड्स, आप लोगों को जब आप मान लीजिए आप, आपके ऊपर में दोष सिद्धि हो जाती है तो उससे कुछ बचाव है आपके, जैसे कि एक गुनाह के लिए दो बार सजा नहीं हो सकती आप लोगों को, आप खुद के खिलाफ गवाही नहीं दे सकते कि हाँ जी मैंने ही, मैं ही नहीं महात्मा गांधी की हत्या की थी। उम्र कितनी है बेटा तेरी? 1993 में हुआ था, ठीक है। अरे अब जाके आपने गवाही दे दी अपने ही खिलाफ, मैंने ही महात्मा गांधी की हत्या की थी करके, ठीक है। तो ये जोक अपार्ट, बट आप किसी भी कंडीशन में खुद के खिलाफ गवाही देकर खुद फांसी पे नहीं लटक सकते। अगर आप गवाही दोगे भी तो पहले जांच होंगी, आपके खिलाफ सबूत ढूंढे जाएंगे, फिर आपको सजा होंगी, नहीं तो पता चले जाके खुद ही लटक गए यहाँ पर मैं कि मैं नहीं किया था करके। ओके, चलिए, तो ये आपको कुछ जो है आपको बचाता, बचाव देता है, दोष सिद्धि के बावजूद भी आप लोगों को कुछ बचाव देता है यहाँ पर मैं आर्टिकल नंबर 20, वो आपका छीना नहीं जा सकता। और आर्टिकल नंबर 21 जो है आप लोगों का राइट टू लाइफ है, इसको भी आप लोगों से छीना नहीं जा सकता, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर मैं फ्रेंड्स, ये याद रखना है आपने आर्टिकल नंबर 20 और आर्टिकल नंबर 21 आपसे कभी भी नहीं छीना जा सकता।
निम्नलिखित को आकार के अनुसार घटते क्रम में लगाइए, घटते क्रम में लगाइए। ये क्वेश्चन आई थिंक हम लोगों ने किया हुआ है, क्वेश्चन रिपीट हो गया। तो बताइए यहाँ पर मैं घटते क्रम में लगाना है आप लोगों ने। सबसे बड़ा प्लेनेट है जुपिटर, यहाँ पर मैं आपको पता है पूरे हमारे सोलर सिस्टम का ही सबसे बड़ा प्लेनेट जुपिटर है। तो ऑप्शन एलिमिनेशन की निंजा टेक्निक, क्या ये आंसर नहीं हो सकता, ठीक है, और ये भी आंसर नहीं हो सकता, शनि ग्रह थोड़ी ना सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा जुपिटर है। तो अब देखो आपके आंसर गलत होने के चांसेस कम हो गए, फिफ्टी फिफ्टी हो गया आप लोगों का, ठीक है। जी हाँ, बिहार एसएससी के लिए भी बहुत काम आएगा ये आप लोगों का, ठीक है। तो ये याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स कि जुपिटर आपका सबसे बड़ा है, तो पहले नंबर पे जुपिटर आएगा, फिर शनि ग्रह आएगा आप लोगों का। तो एक चार दोनों में दिया हुआ है। अब बारी आती है यूरेनस बड़ा है कि अर्थ बड़ा है, तो देखो ये पहले नंबर का है, ठीक है, पहले नंबर पे ये है, दूसरे नंबर पे ये है, तीसरे नंबर पे यूरेनस है, चौथे नंबर का सबसे बड़ा नेपच्यून है। हमारी पृथ्वी साइज के मामले में कितने नंबर पे आती है ये आप कमेंट करके बताओ। हमारी पृथ्वी साइज के मामले में कितने वे नंबर पे आती है, हर एक बच्चा कमेंट करेगा। देखो जितने भी देर से मैं पढ़ा रहा हूँ यहाँ पर मैं आप लोगों को पूरा का पूरा अपना हंड्रेड परसेंट एनर्जी दे रहा हूँ। मुझे आप लोगों से भी यही उम्मीद है कि आप भी अपना हंड्रेड परसेंट दोगे, पूरी एक्टिविटी करोगे जो जो मैं करवा रहा हूँ आप लोगों को। अगर आप लोगों ने एक्टिविटी अच्छे से की तो मुझे भी मजा आएंगी कि आप लोगों के लिए मैं पूरा का पूरा एफर्ट्स देता रहूँ, ठीक है। तो जल्दी से सभी लोग लिख देंगे यहाँ पर मैं कितने नंबर की है पृथ्वी, सूरज से दूरी के मामले में तो तीसरे नंबर पे है, लेकिन साइज के मामले में पांचवें नंबर पे आती है, ठीक है, यूरेनस के बाद में आएंगी। तो पहले आएगा आप लोगों का यूरेनस, ठीक है, यूरेनस, दूसरा फिर आएगा थ्री, तो one four two three, one four two three आपका ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ था, सिंपल है ना। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर मैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे फ्रेंड्स आराम से, कोई भी दिक्कत आप लोगों को यहाँ पर मैं आने वाली नहीं थी। ओके, चलिए ये आप लोगों का जो है फ्रेंड्स यहाँ पर मैं हो गया। तो ये पर्टिकुलरली जो है, ठीक है, एक क्वेश्चन और है आप लोगों का यहाँ पर मैं, जस्ट अ सेकेंड, बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है फ्रेंड्स आप लोगों का, भारत के राष्ट्रपति को उनके पद से कौन हटा सकता है, ठीक है। एसएससी सीजीएल के अंदर में क्वेश्चन पूछा गया था, यूपी के आप लोगों के एग्जाम के अंदर में भी पूछे जाने की बहुत अधिक संभावना है और अलग अलग और भी एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। And thank you very much friends आप लोगों का, यहाँ पर मैं हमारे न्यू चैनल के ऊपर मैं थ्री हंड्रेड प्लस लाइक्स आप लोगों ने लेक्चर के बीच में ही कर दिए, आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसे ही फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब भी करते रहेंगे और शेयर भी करते रहेंगे जहां जहां आप लोग शेयर कर सकते हो। देखिए यहाँ पर मैं अगर मैं बात करूँ भारत के राष्ट्रपति को उनके पद से कौन हटा सकता है, तो भारत के राष्ट्रपति को हटाने की जो प्रक्रिया होती है उसको कहा जाता है इंपीचमेंट। इंपीचमेंट हिंदी में उसको कहा जाता है महाभियोग, महाभियोग, महाभियोग उसको कहा जाता है। और ये दिया है आर्टिकल नंबर इकसठ में, आर्टिकल नंबर इकसठ के अंदर में दिया गया है कि राष्ट्रपति अगर संविधान के खिलाफ जाकर कोई काम करते हैं केवल और केवल उसी कंडीशन में उनको हटा सकते हैं अगर उन्होंने संविधान के खिलाफ काम किया है। वो हटाने का अधिकार पार्लियामेंट के पास में है, लोकसभा राज्यसभा दोनों के पास। किसी भी जगह पे, चाहे लोकसभा हो चाहे राज्यसभा हो, ये प्रक्रिया शुरू की जा सकती है राष्ट्रपति को हटाने की। तो राष्ट्रपति को हटाने की जो जो अधिकार है आप लोगों का, वो किसको दिया गया है? संसद को दिया गया है। अच्छा, एक और चीज आपको याद रखना है, ये आर्टिकल आप लोगों का, ठीक है, ओके, आर्टिकल, आर्टिकल नंबर कौन सा है? आर्टिकल नंबर है आप लोगों का यहाँ पर में, ठीक है, आर्टिकल नंबर जो है आप लोगों का सिक्सटी वन है, जो कि राष्ट्रपति को हटाने के बारे में बात करता है। यहाँ पर में राष्ट्रपति को हटाने के बारे में बात करता है, तो ये भी आप लोग याद रखोगे, इंपीचमेंट के बारे में बात करता है बेसिकली। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं हम लोग फ्रेंड्स यहाँ पर में हमारे, ठीक है, ये क्वेश्चन आप लोगों का हो गया, इसका आंसर जो है आप लोगों को हो जाएगा option number C. Next question, ठीक है, कौन सा बिल ऐसा है जो राज्यसभा में पारित नहीं किया जा सकता? मतलब राज्यसभा के पास में अधिकार ही नहीं है। अदरवाइज आपको पता है हमारे संसद के दो अंग है संसद के, ठीक है, एक है आप लोगों का यहाँ पर में लोकसभा और एक है राज्यसभा। वैसे राज्यसभा अपर हाउस कहा जाता है इसको, ऊपरी सदन, लोकसभा को लोअर हाउस कहते हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी आप लोगों को एक चीज याद रखनी है कि एक ऐसा कानून है आप लोगों का जो कि केवल और केवल लोकसभा में ही पास किया जा सकता है, राज्यसभा उसमें केवल सलाह दे सकता है, वो भी चौदह दिन के अंदर अंदर, और वो है आपका मनी बिल। अगर कोई भी पूंजी बिल है, मनी बिल है, तो वो केवल और केवल प्रस्तुत किया जा सकता है लोकसभा में, और लोकसभा ही उसको पास करेंगी। राज्यसभा के पास में भेजा जाएगा केवल और केवल सलाह के लिए, सलाह के लिए भेजा जाएगा। मनी बिल के बारे में बात करो, बाकी के बारे में नहीं, हाँ, मनी बिल के बारे में। तो मनी बिल के लिए सलाह के रूप में भेजा जाएगा। राज्यसभा के पास में चौदह दिनों का समय रहेगा, चौदह दिन तक वो उसको रोक के रख सकता है अपने पास में। अगर उसने चौदह दिन में उसको नहीं लौटाया, चौदह दिन के अंदर में, तो उसको अपने आप राज्यसभा से पास मान लिया जाएगा। अगर राज्यसभा ने कोई सलाह दी भी तो लोकसभा पे कंपलसरी नहीं है कि उस सलाह को माने ही। मतलब मनी बिल या पूंजी बिल के बारे में या धन विधेयक के अंदर में राज्यसभा के पास में ज्यादा कोई अधिकार नहीं है, बहुत ज्यादा अधिकार नहीं है राज्यसभा के पास में, ठीक है, ज्यादा अधिकार लोकसभा के पास में है, ये याद रखना है आप लोगों ने। Now friends, एक क्वेश्चन और बन सकता है आप लोगों का कि भाई बताइए धन विधेयक का आर्टिकल क्या है, है ना, ये भी तो बन सकता है, डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों को बन सकता है कि धन विधेयक जो है आप लोगों का वो कौन से आर्टिकल के अंदर में दिया हुआ है, है ना, डायरेक्ट बन सकता है आप लोगों को क्वेश्चन। तो मनी बिल के बारे में जानकारी आप लोगों को आर्टिकल नंबर, ठीक है, 110 में दी गई है, ये याद रखना है आप लोगों ने, आर्टिकल नंबर 110 के अंदर में, ठीक है, ये भी आप लोग याद रख सकते हो। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं ये आप लोगों का हो गया था पूरा का पूरा। अब जो है फ्रेंड्स मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि जितने भी लोग यहाँ पर मैं देख रहे हैं सेशन को पूरा का पूरा, जिन्होंने भी पूरा सेशन अच्छे से देखा हुआ है, ओके, और यहाँ पर मैं सेशन को आपने जो है इतना ज़्यादा प्रतिसाद भी दिया है, मैं आप लोगों से यहाँ पर मैं पूछना चाहूँगा फ्रेंड्स कि आप लोग बताइए कि आपका वर्ल्ड वाटर डे कब मनाया जाता है, वर्ल्ड वाटर डे कब मनाया जाता है, कमेंट में जल्दी जल्दी से आंसर करेंगे आप लोग। वर्ल्ड वाटर डे, ठीक है, कब मनाया जाता है आप लोगों का, ओके। उसके अलावा जो है आप लोग बताएंगे कि वर्ल्ड अर्थ डे कब मनाया जाता है, अर्थ डे, अर्थ डे कब मनाया जाता है, आप लोग बताओगे कमेंट करके, ठीक है। इसके अलावा बताओगे फ्रेंड्स आप लोग मुझे यहाँ पर मैं स्वास्थ्य, ठीक है, स्वास्थ्य जो है आप लोगों का स्वास्थ्य जो है यहाँ पर मैं दिवस कब मनाया जाता है, स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है, हेल्थ डे कब मनाया जाता है आपका, ठीक है। हमारी हेल्थ मिनिस्टर कौन थी, पहली health minister, first first health minister of independence India, independent India की, ठीक है, इंडिया की, इंडिपेंडेंट इंडिया की पहली हेल्थ मिनिस्टर कौन थी, ये भी आप लोग बता दोगे साथ साथ में मुझे, ठीक है। सारा का सारा आप लोगों को करवाया हुआ है, ठीक है, ये सारे के सारे आप लोग आंसर कर सकते हो। आप मुझे बताएंगे कि ट्राइटॉन, ठीक है, और टाइटन, ये दोनों के दोनों कौन कौन से ग्रह के उपग्रह है, ठीक है, टाइटन और ट्राइटॉन, ठीक है, ट्राइटन और टाइटन दोनों अलग अलग है, अलग अलग ग्रह के उपग्रह है, वो आप लोग बताते जाओगे मुझे, ठीक है, कौन कौन से ग्रह के हैं, कमेंट करके सभी लोग आंसर करेंगे, ऐसी मुझे उम्मीद है आप लोगों की, ठीक है। चलिए, तो ये जो है फ्रेंड्स आज का आप लोगों का लेक्चर था। अगर आप चाहते हो कि ऐसे ही मैं आप लोगों को जो है फ्रेंड्स और भी करवा दूं सेशंस, तो आप लोग इस सेशन को शेयर ज़रूर कीजिए, जहाँ जहाँ भी शेयर कर सकते हो, जो जो भी टेलीग्राम ग्रुप है आपके पास में, आप लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी के ऊपर मैं यहाँ पर मैं छोड़ रहा हूँ कि आप लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करोगे, उतना ज़्यादा मैं आप लोगों के लिए एनर्जेटिक सेशंस और ज़्यादा से ज़्यादा लेकर आ सकता हूँ फिर आपके लिए, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, लाइक करेंगे फ्रेंड सेशन को, UP Pariksha चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देंगे ताकि फ्यूचर के वीडियोस के नोटिफिकेशंस भी आप लोगों को मिलते रहे, ठीक है। बाकी मिलते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर में, तब तक के लिए thank you very much friends, take care and bye, God bless you all. इसी के साथ एक चीज़ आपको बता दूं कि Teaching pariksha ऐप डाउनलोड कर लीजिए, उस पर UPSSSC PET का फ्री कोर्स आप लोगों के लिए अवेलेबल है। वहां पर मैं आपको इसकी पी, इसकी पीडीएफ भी मिल जाएंगी और इसकी टेस्ट भी मिल जाएंगी, ठीक है। ये जो सेशन आपका हुआ है उसकी टेस्ट भी मिल जाएंगी, तो आप लोग उसका भी लाभ उठा सकते हो, ठीक है। तो Teaching pariksha जो है यूट्यूब जो आपका ऐप है प्ले गूगल प्ले स्टोर के ऊपर में, उसको भी आप लोग डाउनलोड करके वहां से भी आप लोग जो है सारी की सारी चीज़ें कर सकते हो। एक रुपये का कोर्स है, वो खरीदना नहीं है आप लोगों ने, एक रुपये भी नहीं देना है, वो जस्ट एक रुपये कम से उससे कम रखा नहीं जा सकता, इस वजह से वो है वो आप अंदर चले जाना डायरेक्टली, ठीक है, आपके लिए सारी चीज़ें फ्री है अंदर में पूरा। चलो मिलते हैं हम लोग फ्रेंड्स नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए thank you very much, God bless you all, bye, thank you.